Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के class 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाता है डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, बस एक काम करना कि magnet brains Hindi medium channel को जाकर के सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, ताकि जब भी magnet brains हिंदी मीडियम पे कोई भी वीडियो अपलोड हो, रिकॉर्डिंग हो, चाहे लाइव हो या कुछ भी हो, तो वो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और आप कुछ भी मिस आउट ना करें। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें कि हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से class 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल रहेगा। और कौन कौन से स्टेट बोर्ड्स हैं, तो MP board, UP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगी, जा करके चेकआउट कर लेना, तो वहां से E-Notes और ई बुक्स भी अवेल हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए अब आते हैं इसकी प्रॉपर कहानी पे। Class 12 physics chapter 2 electrostatic potential and capacitance का Complete Chapter Revision आपके सामने लेकर के आ गया हूं। कम समय में पूरा चैप्टर आपके सामने प्रस्तुत कर दिया जाएगा और ये तब जाकर के बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब एग्जाम बहुत करीब आ जाते हैं, और अगर आपको रिवीजन करना है तो उसके लिए भी सुप्रीम चीज है ये। और अगर आपने कुछ नहीं पढ़ के रखा है या कम पढ़ के रखा है तो अब इस वीडियो के थ्रू आपका काम हो जाएगा डन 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 डन। ठीक है, तो चलिए जरा कहानी को स्टार्ट करेंगे। पहले आपको लेकर के आते हैं कि what is basically electrostatic potential, what is basically electrostatic potential. तो जैसे हम इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे निकाला करते थे, वैसे ही हम पोटेंशियल भी किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालने की इच्छा रखते हैं। ठीक है, इसके लिए कहानी क्या होती है कि अगर आपको किसी पर्टिकुलर पॉइंट पी पे पोटेंशियल निकालना है तो सबसे पहले इंफिनिटी से आप किसी चार्ज को मूव करवा के लाएंगे उस पर्टिकुलर पॉइंट तक। ठीक है, तो potential at that point is defined as the amount of work done. भैया इंफिनिटी से चार्ज को मूव करवा करके पर्टिकुलर पॉइंट तक लाने में कुछ वर्क तो करना पड़ गया होगा ना। तो potential at that point is defined as the amount of work done in moving a charge Q. कहां से मूव करवा रहे हो? इंफिनिटी से। कहां तक मूव करवा रहे हो? पी वाले पॉइंट तक मूव करवा रहे हो। ये वाला फंडा समझ में आ गया। तो यहाँ पे आपने पोटेंशियल का एक्सप्रेशन निकाल लिया है only in terms of test charge. भैया जिस चार्ज को अपन मूव करवा रहे हैं वो टेस्ट चार्ज है ना, वो कोई सोर्स चार्ज तो है नहीं, वो ठहरा टेस्ट चार्ज। तो ये पोटेंशियल का फॉर्मूला आ गया है in terms of test charge. अगर आप इसके यूनिट की बात करना चाहें, ठीक है, अगर आप इसके यूनिट की बात करना चाहें तो वैसे तो ये हो जाएगा जूल्स में और ये नीचे हो जाएगा कूलम्स में। ठीक है, लेकिन इसी जूल पर कूलम को ना वोल्ट भी कहा जाता है। क्या कहते हैं बेटा? वोल्ट भी कहते हैं। तो इसका मतलब एक वोल्ट जो है ना ये बेसिकली एक जूल पर कूलम के बराबर हो जाता है। It's as simple as that. ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। तो जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी वेक्टर रिप्रेजेंटेशन में आता है, लेकिन पोटेंशियल जो है ना वो वेक्टर नहीं है, वो स्केलर क्वांटिटी होती है। क्या होती है? Scalar quantity.
तो basically electrostatic potential of a charge body represents the degree of electrification, कितना इलेक्ट्रीफाइड बॉडी है, जितना ज्यादा पोटेंशियल उतना ज्यादा इलेक्ट्रीफाइड बॉडी है, ठीक है। It determines the direction of flow of charge. और ये दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इस पोटेंशियल को देख करके ना हम दरअसल direction of flow of charge को जज कर सकते हैं, ठीक है, बिकॉज चार्ज हमेशा फ्लो करता है from high potential to low potential. अगर चार्ज ए से बी की तरफ फ्लो कर रहा है, मतलब ए वाली body is at high potential and B वाली body is at low potential, ठीक है। उसके बाद the flow of charge stops as soon as the potential of the two bodies becomes constant. और जब, जब दोनों बॉडीज का पोटेंशियल बराबर हो जाता है तो उनके बीच में चार्जेस का फ्लो रुक जाता है। और ये जो पोटेंशियल है ना, इस पोटेंशियल को ही कहा जाता है कॉमन पोटेंशियल, इस पोटेंशियल को ही कहा जाता है कॉमन पोटेंशियल। आगे चल के इसी लेक्चर में कुछ मिनट के बाद आपको कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला भी देखने को मिल जाएगा। मैं स्क्रीन से हट जाता हूं ताकि आप इसका प्रॉपरली स्क्रीनशॉट ले सकें। 3 2 1 ready go, super done and super clear. मेरे ख्याल से आपको यहां तक का फंडा जो है वो सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। चलिए अब जरा कहानी में आगे बढ़ते हैं। Electrostatic potential is the characteristic of electric field associated with a given charge configuration, जो कि, अ, गिवन चार्ज कॉन्फ़िगरेशन जो कि दरअसल एक स्केलर रिप्रेजेंटेशन में आता है, नॉट अ वेक्टर क्वांटिटी। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है कि अगर चार्ज, अगर चार्ज की आप बात करें, ठीक है, तो चार्ज का साइन कन्वेंशन लेके चलोगे जब स्केलर क्वांटिटी होगा, और चार्ज का साइन कन्वेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है अगर वेक्टर रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी वेक्टर क्वांटिटी, चार्ज का मॉड्यूलस ले लिया, लेकिन पोटेंशियल जो होता है ना वो स्केलर क्वांटिटी होता है, तो आपको यहाँ पे चार्ज का मॉड्यूलस लेके चलने की कोई जरूरत नहीं होती है, ठीक है। उसके बाद डेफिनेशन क्या आता है भैया, पोटेंशियल का डेफिनेशन क्या है, तो electric potential डिफरेंस, दो पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल्स का डिफरेंस कितना आ रहा है, ठीक है। The electric potential difference between two points B and A in an electrostatic field is defined as the amount of work done, is defined as the amount of work done in carrying a unit positive test charge without acceleration from A to B. इसका मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए कि कोई इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पहले से ही मौजूद है, कोई इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पहले से ही मौजूद है, इसमें मैं ए से लेकर के बी तक अगर मैं किसी भी चार्ज को मूव करवा करके लेके जाता हूँ, ठीक है, तो मुझे एब्सोल्युटली कुछ वर्क तो करना पड़ेगा। तो पोटेंशियल इज डिफाइंड एज, या potential difference is defined as the amount of work done in moving the charge Q from, uh, point A to point B. तो work is equals to क्या हो जाएगा, charge into potential difference. And what is the value, what is the formula for potential difference? तो भैया difference निकालना है तो final minus initial, मतलब B का potential minus A का potential, B का potential minus A का potential. It's as simple as that, इतनी सिंपल सी बात होती है, ठीक है। तो जल्दी से एक काम करें, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये हो चुका है इसका definition, done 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 हो गया। 3 2 1 रेडी गो डन, ओके। चलिए फॉर्मूला फॉर्मूला फॉर्मूले से ही पूरी कहानी यहाँ पे आ गई। जो मैंने बताया आपको वही सेम चीज यहाँ पर भी लिखी हुई है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये रहा अपने पास पूरा फंडा। तो figure shows that the work done on a test charge by electrostatic field due to any given charge configuration depends only the initial point A and the final point B. ठीक है, मतलब यहाँ पे देख लो ना, अगर मैं ए से बी तक ला रहा हूं तो मैं इस वाले पाथ के थ्रू लेकर के आ जाऊं या इस वाले से लेकर के आ जाऊं या ऐसे लेके आ जाऊं या ऐसे घुमा के लेके आ जाऊं या ऐसे घुमा के ले जाऊं, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। सिर्फ एक ही बात है कि फॉर्मूला क्या होगा, वर्क is equal to, भैया चार्ज कौन सा मूव करवा रहे हैं, क्यू, उसके बाद क्या होता है पोटेंशियल डिफरेंस। फाइनली कहां पे लेके आ गए, बी पे, तो बी वाले पॉइंट पे क्या पोटेंशियल है उसको यहां पे भर देना। इनिशियली कहां से उठाए थे, ए से, ए पे क्या पोटेंशियल था उसको यहां पे भर देना, बस ना, मैटर ही खत्म। अब ए से बी तक कौन से पाथ को फॉलो करके लाए वो मैटर करता ही नहीं है, it's as simple as that. ठीक है, चलो तो ये वाला फंडा मेरे ख्याल में आपके दिमाग में बखूबी बैठ गया होगा। स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगा ताकि आप अगर चाहें बाद में तो इससे भी नोट डाउन कर सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। 3 2 1 ready go, super done super clear. चलो ओके, आ जाओ आगे। यहां निकल रहा है डायमेंशनल फॉर्मूला, पोटेंशियल का निकाल ले या पोटेंशियल डिफरेंस का निकाल ले, कोई दिक्कत नहीं है, डायमेंशनल फॉर्मूला सेम ही आता है। अभी दिमाग में ये वाला फॉर्मूला अच्छे से रख लें कि potential is defined as the amount of work done in moving a charge. ठीक है, तो ये जो फॉर्मूला आ रहा है ये आ रहा है in terms of test charge. ठीक है, अब दिमाग में तुम्हारे आएगा कि सर इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी में सेम चीज हुई थी, एक था in terms of test charge, एक था in terms of source charge वाला फॉर्मूला। जी हाँ बेटा, पोटेंशियल में भी सेम चीज होती है, एक फॉर्मूला आएगा in terms of test charge, दूसरा फॉर्मूला आएगा in terms of source charge. हालांकि यहाँ पे in terms of test charge अगर एक पॉइंट है तो सिर्फ पोटेंशियल बोल देना, अगर पूरी कहानी में दो पॉइंट्स इन्वॉल्व हैं या फिर दो से ज्यादा भी हैं लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इनिशियल तो कोई एक ही पॉइंट होगा ना, और फाइनली पूरी कहानी किसी एक दूसरे पॉइंट पे खत्म हो रही होगी ना, तो एक पॉइंट इनिशियल एक पॉइंट फाइनल, तो फिर वहां पे पोटेंशियल डिफरेंस को यूज करना। ठीक है, चलो ओके। तो वर्क अपॉन चार्ज, वर्क का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, M L two T minus two, और चार्ज का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, ए टी। सॉल्व आउट करके ये रहेगा आपके पास पोटेंशियल या पोटेंशियल डिफरेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला। और उसके बाद एसआई यूनिट क्या होती है इसकी, वोल्ट होती है, वी से कर देंगे इसको रिप्रेजेंट। और वन वोल्ट जो होता है वो होता है वन जूल पर कूलम, ये मैं आपको पहले से बता चुका था, तो अब मैं स्क्रीन से हट जाता हूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो ओके, ये वाला फंडा क्लियर है, आगे आ जाओ। अब electrostatic potential difference between any two points in an electrostatic field is said to be 1 volt when 1 joule of work is done in moving a positive charge of 1 coulomb from one point to another against the electrostatic force of attraction. ठीक है, अब दो मिनट जरा ध्यान देना, ये भी बेसिक फॉर्मूला बेस्ड है। देखो तो Potential is basically work upon charge, दो पॉइंट्स होंगे तो ये हो जाएगा तेरे पास पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। अगर मैं ये बोलता हूं कि जिस चार्ज को अपन मूव करवा रहे हैं उस चार्ज की वैल्यू अगर एक कूलम है, मैंने बोला कि जिस चार्ज को हम मूव करवा रहे हैं उसकी वैल्यू कितनी है, चल वन कूलम है, और इस चार्ज को मूव करवाने में जो मेरे को वर्क लग रहा है वो मान ले चल एक जूल का वर्क लग रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है पता है कि पोटेंशियल डिफरेंस को वन वोल्ट तब बोलेंगे जब एक कूलम के चार्ज को मूव करवाने के लिए एक जूल का वर्क रिक्वायर्ड होगा, तब जाकर के हम पोटेंशियल डिफरेंस को वन वोल्ट कहते हैं। It's as simple as that. वही कहानी यहाँ पे लिखी हुई है, मेरे ख्याल से आप बात समझ गए, ठीक है। उसके बाद as explained already in case of electrostatic potential, energy जो हम पहले पढ़ चुके हैं, it is the potential difference between two points which physically matters. Potential matter नहीं करता, potential difference is what actually matters, ठीक है। तो ये रहा आपके पास पूरी कहानी, मैं चाहूंगा इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद फिर अपन कहानी में आगे बढ़ते हैं। Three two one ready go, super clear super done. चलो बढ़िया, क्लियर, आगे बढ़ो। तो अब यहां पे एक चीज लिखी हुई है, वर्क सबस्क्रिप्ट इंफिनिटी से बी। क्यों बेटा, जरा गौर करना। अगर मुझे एक पॉइंट है बी, अगर एक पॉइंट है बी, अगर मुझे यहां पोटेंशियल निकालना है तो भैया इंफिनिटी से ना मैं किसी चार्ज को मूव करवा के लाऊंगा इस वाले पॉइंट तक। तो potential at point B is defined as the amount of work done in moving a charge Q from infinity to that particular point B. It's as simple as that. वही कहानी वहां पे लिख करके रखी हुई है और विदाउट एक्सेलरेशन मूव करवाते हैं, ठीक है, from infinity to that particular point. Obviously electrostatic potential is basically scalar quantity. Unit क्या होती है इसकी, वोल्ट। तो ये वाली कहानी भी आपको समझ में आ गई होगी बेटा। इसकी थ्योरी ना दिमाग में चमकाते हुए चलना। अभी पोटेंशियल के बारे में और पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में आपको मैंने क्लैरिटी दे दी है, but only based on test charge, ठीक है। इस वाले फॉर्मूले में जो ये चार्ज है ना बेटा, ये मूविंग चार्ज है। ये जो चार्ज है ये दरअसल मूव कर रहा है फ्रॉम यहां टू वहां, फ्रॉम वहां टू यहां। तो this is the moving charge. और अगर मूविंग चार्ज है तो ये सोर्स चार्ज नहीं होगा, ये होगा टेस्ट चार्ज। ये चार्ज मूव कर रहा है, टेस्ट चार्ज है, ठीक है। यहां तक मेरे ख्याल में कोई भी आपको परेशानी नहीं हो रही होगी। इसका स्क्रीनशॉट लो बेटा फुर्ती में। Three two one ready go, super clear super done. चलो आगे बढ़े। उसके बाद एक बहुत simple question, the potential difference between two points is 10 volt. Potential difference कितना है यहाँ पे अपने पास में, 10 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है। व्हाट व्हाट अच्छा, how much work will be done, work निकालना है आपको in carrying a charge of कितना चार्ज है अपने पास 200 माइक्रोकूलम, ठीक है। माइक्रो मतलब 10 की पावर माइनस छह। तो फॉर्मूला क्या होता है, potential difference is equals to क्या होता है, वर्क अपॉन चार्ज। तो देयरफॉर अगर वर्क निकालोगे तो क्या हो जाएगा, चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस। हाँ कि ना, पक्का पूरा फंडा क्लियर है। चलो, तो work equal to charge into potential difference. What is the charge, तो 200 माइक्रो मतलब 10 की पावर माइनस छह, तो 200 micro coulomb into delta V कितना तुम्हारे पास में 10 वोल्ट है, 10 है कि 100 है रे, 10 वोल्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। तो वर्क तेरे पास में कितना हो जाएगा, देखो भैया two ten to the power minus three, क्या तुम्हें समझ में आया? भाई कुछ नहीं करा, two ten to the power three और ten to the power minus छह, तो ten to the power minus three बन जाएगा। It's as simple as that. जल्दी इसका पूरा स्क्रीनशॉट ले लो। Three two one ready go, super done super clear. चलो आगे बढ़े, ओके पक्का चलें। अब यहाँ पे निकल रहा है पोटेंशियल का ही formula in terms of a source charge, in terms of a source charge. तो देखो होता क्या है ना, सिंपल सी कहानी जरा एक बार तुम सुन लो तो फिर तुम्हारे लिए कहानी बड़ी आसान होगी समझने के लिए, ठीक है। जैसे मान लो कि यहाँ पे कोई चार्ज है और बहुत ही शानदार सा चार्ज है, ठीक है। इस चार्ज की वैल्यू कितनी है, मान ले प्लस क्यू के बराबर है। और मेरा इंटेंशन ये है कि भाई यार एक पॉइंट यहाँ पर है, मुझे यहाँ पे निकालना है पोटेंशियल, और इसकी दूरी कितनी है, इसकी दूरी आर के बराबर है, तो मुझे इस वाले पॉइंट पे निकालना है पोटेंशियल। तो भैया आपको जिस पॉइंट पर पोटेंशियल निकालना है तो उसके लिए कहानी क्या होती है कि आप इन्फिनिटी से एक चार्ज को मूव करवा के लाओगे ना भाई। इसके लिए कहानी क्या है, मान ले कि मैंने बोला इधर, जैसे मान ले कि मैंने बोला कि भाई मेरे को P वाले पॉइंट पे निकालना है कि पोटेंशियल क्या होगा, तो इसके लिए कहानी क्या होती है कि इन्फिनिटी से आप किसी चार्ज को मूव करवा करके लाएंगे ना, तो जिस चार्ज को हम मूव करवा के ला रहे हैं वो चार्ज मान ले कितना है, Q के बराबर है, ठीक है। और जब मैं यहां से इसकी दूरी मेजर करूंगा तो लेट सपोज ये दूरी x के बराबर है, ठीक है, लेट सपोज ये दूरी x के बराबर है। इसको मैं हल्का सा इस तरफ मूव करवाया, इसको मैंने हल्का सा इस तरफ मूव करवाया है dx के अमाउंट से, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है। तो जिस चार्ज को हम मूव करवा रहे हैं वो टेस्ट चार्ज है, let me call this charge as Q naught, ठीक है। अब देख क्या होता है भाई, जब मेरे को निकालना क्या है, मेरे को निकालना है पोटेंशियल, तो पोटेंशियल क्या होगा, कितना वर्क करना पड़ा upon that particular test charge, ठीक है। आप जानते ही यार potential at any point is defined as the amount of work done in moving a जो भी चार्ज होगा, ठीक है, from infinity to that particular point P. यहां तक का पूरा फंडा क्लियर है। अब वर्क निकालने के पीछे अपन पड़ गए, तो वर्क ये अपने पास ये माइनस ई डी एक्स के फॉर्मेट में कैसे आ गया, तो भाई ये जरा गौर करना, वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, या वहीं कर दूं क्या, चल यहीं कर देता हूं, यहीं कर रहा हूं, सेम पेज पर सब रहेगा। देख यार वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, समझ गए अपन इस बात को, F into D X into फिर कॉस थीटा भी होता है, हम समझ गए इस बात, बात को। तो यार फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी होती है फोर्स अपॉन चार्ज, तो फोर्स क्या हो जाएगा, चार्ज इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी डी एक्स कॉस। अब एक बात सुनते हुए चलना, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी कहाँ जाएगी, सोर्स चार्ज की वजह से राइट में जाएगी, लेकिन डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है, लेफ्ट में हो रहा है, तो ये माइनस वन हो जाएगा बेटा। कॉस वन एट्टी वैसे भी क्या होता है, माइनस वन होता है, तो minus Q naught E into D X हो जाएगा। यहां तक का पूरा फंडा क्लियर है, पक्का यहां तक का पूरा फंडा क्लियर है। तो सर यहां से क्यू नॉट कहां गायब हो गया, यहां से क्यू नॉट कहां गायब हो गया, बिकॉज बेटा पोटेंशियल जब आप निकालोगे ना तो ये क्या हो जाएगा, ये डी डब्ल्यू का मैं कर दूंगा उसको इंटीग्रेशन, अपॉन नीचे क्या आएगा, चार्ज आएगा, ये इसका तो मैं कर दूंगा इंटीग्रेशन। तो जब मैं इसको सॉल्व आउट कर रहा हूं ना भाई, तो देखो यार क्यू नॉट से क्यू नॉट तो निपट जाएगा, तो बचेगा बस माइनस का इंटीग्रेशन मैं कर दूंगा, ये हो जाएगा ई टाइम्स डी एक्स, ठीक है। ये वाला फंडा जो प्री रिक्विजिट था वो मेरे ख्याल में समझ में आ गया, ठीक है। उसके बाद अपन ने खोल दिया इसको पूरा, ई का फॉर्मूला क्या होता है, के क्यू बाई एक्स का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद डी एक्स था, करो उसको इंटीग्रेट, कहां से कहां तक लेके आ रहे हो, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसमें, कहां से कहां तक लेके आ रहे हो, इंफिनिटी से मैं कंसर्न्ड पॉइंट तक लेकर के आ रहा हूं, जो पॉइंट तो पी है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे नहीं निकालना था, दो मिनट जरा ध्यान दें, हम तो इसको बोल रहे हैं भैया पी, ठीक है। तो इंफिनिटी से ला तो रहा हूं मैं पी तक, लेकिन पी की दूरी कितनी होगी, आर के बराबर, तो इंफिनिटी से आर का लिमिट लगा दिया, पूरा सॉल्व आउट करा, फॉर्मूला अपने पास पोटेंशियल का कितना आ गया बेटा, के क्यू बाई आर, ठीक है। ये अपने पास फॉर्मूला क्या आ गया पोटेंशियल का, यहाँ पे छोटा वाला क्यू लेके रखे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, के क्यू बाई आर. तो ये वाला क्यू जो है वो सोर्स चार्ज है, ये वाला क्यू जो है ना बेटा वो सोर्स चार्ज है। मेरे ख्याल से ये वाला फंडा आपके दिमाग में पूरा सुप्रीमली क्लियर हो गया होगा। अगर मैं यहां देखूंगा ना तो उसकी वजह से इस वाले पॉइंट पर पोटेंशियल कितना हो जाएगा, के, फिर ये बड़ा वाला क्यू हो जाएगा, ठीक है। इतनी सी बात है, कोई दिक्कत तो नहीं है। मतलब सोर्स चार्ज से आर डिस्टेंस की दूरी पर अगर पोटेंशियल निकालना है तो फॉर्मूला क्या हो जाता है, K Q upon R. It's as simple as that. Derivation आपके दिमाग में मेरे ख्याल से सुपर क्लियर हो चुका होगा। Three two one ready go, super clear super done. चलो ओके, तो पोटेंशियल के अपने पास क्या है फिर भैया, दो फॉर्मूले आ चुके हैं। पोटेंशियल के अपने पास क्या है, दो फॉर्मूले आ चुके हैं। एक आ चुका है in terms of test charge, जो कि आ चुका है potential equal to work upon test charge, ठीक है। एक फॉर्मूला हमारे पास में बन चुका है ये वाला, और दूसरा फॉर्मूला अभी जो अपन ने देखा था वो फॉर्मूला क्या था, V is equals to K Q by R. एक फॉर्मूला अपने पास में बन चुका है ये वाला, ठीक है। एक फॉर्मूला अपने पास बन चुका है ये वाला, जिसमें ध्यान रखना है आपको अच्छे से, जिसमें बेटा आपको ध्यान रखना है अच्छे से कि अपने पास कोई चार्ज है प्लस क्यू का, मान लीजिए चार्ज अपने पास प्लस क्यू का है, और यहां से अगर मैं बोलता हूं कि आर डिस्टेंस की दूरी पर टक करके, ठीक है, मैं बोलता हूं कि भैया आर डिस्टेंस की दूरी पर पोटेंशियल क्या होगा, तो आपको पता है कि पोटेंशियल क्या होना चाहिए। यहां पोटेंशियल हो जाएगा के क्यू ओवर आर, ठीक है। ये चीज तुम फील कर पा रहे हो बेटा, ये चीज तुम फील कर पा रहे हो ना। अगर तुमने ये चीज फिगर आउट कर ली तो बस खेल तुम्हारा शानदार हो चुका है, ठीक है। मैं चाहूंगा इसका भी आप स्क्रीनशॉट लें और कॉपी में इसको नोट डाउन करते हुए चलें, ठीक है। चलो ओके, बढ़िया, सही चल रहा है, सही चल रहा है, सही चल रहा है, आगे बढ़ो रे। चलो ये वाला फंडा पूरा क्लियर। अब यहाँ पे जो पूरी कहानी है ना वो दरअसल इस बारे में है कि अगर चार्ज पॉजिटिव होगा तो पोटेंशियल पॉजिटिव होगा, चार्ज निगेटिव होगा तो पोटेंशियल निगेटिव होगा। क्यों? Because potential is basically a scalar quantity. Charge plus में है तो प्लस में लेने का, चार्ज माइनस में है तो माइनस में लेने का, कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का, ठीक है। नाउ एक बात है कि अगर पॉइंट इन्फिनिटी इन्फिनाइट डिस्टेंस दूर है, मतलब अगर आर की वैल्यू इन्फिनिटी है तो के क्यू बाय इन्फिनिटी और इन्फिनिटी क्या हो जाएगा वन अपॉन जीरो, तो पोटेंशियल बिकम्स जीरो। तो यहां से इस बात को ध्यान रखना एज अ फैक्ट कि electrostatic potential इन्फिनिटी पर कितना होता है बेटा? जीरो के बराबर होता है, तो बिल्कुल होता है। पक्का पूरा फंडा क्लियर हो गया। मैं हर एक स्लाइड पे आपको स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे रहा हूं because ये Complete Chapter Revision है, ठीक है। चलिए ओके डन, आगे बढ़ा जाए इसके अंदर। उसके बाद electric potential due to an electric dipole. देखो बेटा इसमें तीन तरह की बातें अपने को करनी है। पहला, हम पोटेंशियल निकाल देंगे एट एक्सियल पोजीशन, फिर निकाल देंगे इक्वेटोरियल पे और फिर निकाल देंगे रैंडम पे, ठीक है। तो ये रहा अपने पास एक्सियल, मैं करवा दूंगा इसको इक्वेटोरियल, और ये रहेगा अपने पास में रैंडम। तो मैं ना दरअसल शुरुआत कर रहा हूं रैंडम पे, ठीक है, मैं दरअसल शुरुआत कर रहा हूं रैंडम पे। अब जरा ध्यान देना, पोटेंशियल आपको निकालना है एट रैंडम पोजीशन, ठीक है, पोटेंशियल आपको निकालना है एट रैंडम पोजीशन। तो जरा गौर फरमाते हुए चलें, बहुत ही शानदार जानदार काम होने वाला है। जैसे मान लीजिए डाइपोल अपन ने बनाया, ठीक है, मान लो मान लो मान लो डाइपोल अपन ने बनाया, ये रहा तुम्हारे पास में एक चार्ज, ये रहा तुम्हारे पास में दूसरा चार्ज, ठीक है। इस चार्ज का क्यू है और ये चार्ज कितना है, अच्छा ये माइनस क्यू ले ले, ये प्लस क्यू ले ले, कोई दिक्कत नहीं है, इसको माइनस क्यू ले ले और इसको ले ले प्लस क्यू, ठीक है। तो ये रहा अपने पास डाइपोल का पूरा अरेंजमेंट। अब मैंने क्या कर दिया बेटा, इन दोनों को मैंने जोड़ दिया, ठीक है। तो ये अपने पास यहाँ पे ना अगर सेंटर पे गौर किया जाए तो ये अपन ने माना इसको सेंटर, और डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन कहाँ होगा बेटा, माइनस क्यू से निकलता है प्लस क्यू की तरफ जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, माइनस क्यू से निकलता है प्लस क्यू की तरफ जाता है, तो ये रहेगा तुम्हारे पास में direction of the dipole moment, ठीक है। अब मैं किसी भी रैंडम पॉइंट पे निकालना चाह रहा हूं इलेक्ट्रिक फील्ड, electric potential, मान ले मैं इस पॉइंट पे निकालना चाह रहा हूं electric potential, ठीक है। सबसे पहले एक काम कर, सेंटर से कंसर्न पॉइंट को जोड़ दे, ठीक है, और इसकी दूरी को नाम दे दे आर का, चलेगा आपको इतना। सेंटर से कंसर्न पॉइंट को जोड़, जोड़ दिया और दूरी को नाम दे दिया आर का। तो यहाँ पे अंदर ही अंदर जो ये एंगल फॉर्म हो रहा है ना बेटा, ये वाला जो एंगल फॉर्म हो रहा है ना, इस एंगल को नाम देंगे थीटा, जो कि डाइपोल मोमेंट और ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर या position vector of that point के बीच का है, ठीक है। तो ये है तुम्हारे पास में कंसर्न्ड पॉइंट जहां पे तुम पोटेंशियल की वैल्यू निकालना चाह रहे हो ड्यू टू this dipole, ठीक है। तो रैंडम पॉइंट पे जो फॉर्मूला आता है ना पोटेंशियल का, पोटेंशियल एट रैंडम पॉइंट, इसका जो फॉर्मूला आता है ना बेटा, वो फॉर्मूला होता है के, के का मतलब वही one by four pi epsilon naught, value nine ten to the power nine, ठीक है, के पी फिर कॉस थीटा, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा नीचे आता है आर का स्क्वायर। मेरे ख्याल से ये वाला फंडा आपके दिमाग में सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा, जस्ट अ फॉर्मूला दिमाग में रखो, याद करके रखना, ठीक है। तो ये अपन ने पहला वाला पॉइंट कर दिया है पोटेंशियल एट रैंडम पोजीशन। अब मैं आपको दूसरे वाले पॉइंट पे लेके आता हूं जहां पे आप पोटेंशियल निकालते हो एट एक्सियल पोजीशन, ठीक है। अब आप पोटेंशियल निकालने वाले हो at axial position, it's as simple as that. चलो भैया जरा कहानी को शुरुआत देते हैं। तो जब इसकी बात करेंगे अपन, दो चार्ज लेके चलो, दो चार्ज लेके चलो, ये रखा माइनस क्यू का चार्ज और ये रखा अपन ने किसका चार्ज बेटा, प्लस क्यू का चार्ज, ठीक है। चलो ये अपन ने दो चार्जेस लिए और उसके बाद सेंटर टू सेंटर अपन ने जोड़ दिया, ये रहेगा डाइपोल का सेंटर, ठीक है। इसको अपन ने ओ नाम दे दिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब क्या होता है कि अब जो कंसर्न पॉइंट है ना वो एक्सियल पोजीशन पे आ रहा है, इसका मतलब कंसर्न पॉइंट जो है ना वो चलो यहाँ पे आ रहा है, जो कंसर्न पॉइंट है ना वो चलो इस पर्टिकुलर पॉइंट एक्सियल पोजीशन पे आ रहा है, ठीक है। अब एक बात सुनते हुए चलना, इसमें गलती बिल्कुल मत करना, एक एक पॉइंट सुनते हुए चलना, इसमें गलती बिल्कुल मत करना। डाइपोल मोमेंट जाएगा माइनस क्यू से प्लस की तरफ और जो आर होगा ना वो भी इस तरफ ही जाएगा। आर का मतलब क्या होता है बेटा, position vector of that particular point, ठीक है। हर एक बात क्लियर करते हुए चल रहा हूं, ध्यान से सुनते हुए चलो। ये तुम्हारे पास में क्या हो जाएगा, राइट में गया डाइपोल मोमेंट और ये तुम्हारे पास राइट में गया, तो अपने पास क्या है ये position vector of that particular point. भाई दोनों सेम डायरेक्शन में है तो यहाँ पे कितना एंगल हो जाएगा, यहाँ पे एंगल हो जाएगा जीरो डिग्री, ठीक है। भाई P और R के बीच का एंगल होगा, जब एंगल जीरो हो चुका है तो पोटेंशियल एट एक्सियल निकालने पे आ जाओ, KP cos zero, cos zero की वैल्यू वन होती है तो KP by are का स्क्वायर। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है। पोटेंशियल के क्यू बाई are था, यहाँ पे KP by are का स्क्वायर है, ठीक है। वहां क्यू था, यहाँ पे पी है। अब जरा ध्यान देना, तीसरा आखिरी पॉइंट पे आते हैं इसके, तो इसका तीसरा पॉइंट क्या होगा बेटा, इक्वेटोरियल पे निकाल दो सर, कहां निकाल दो, इक्वेटोरियल पोजीशन पे निकाल दिया जाए पोटेंशियल की वैल्यू। तो हम सब लोग इस बात से पूरा सुप्रीमली क्लियर है। माइनस क्यू, ये रहेगा प्लस क्यू, ये रहेगा डाइपोल का सेंटर, इस तरफ काम करेगा डाइपोल मोमेंट, कोई दिक्कत नहीं है, इस तरफ काम करेगा डाइपोल मोमेंट। जिस पॉइंट पे आपको निकालना है वो पॉइंट यहां पे आ रहा है, तो भैया ये जाएगा तुम्हारा पोजीशन वेक्टर आर, और ये बात तो क्लियर है कि एंगल बन चुका है 90, तो यहाँ पे थीटा is equals to आ जाएगा 90 डिग्री। और जैसे भाई थीटा कौन सा एंगल होता है, डाइपोल मोमेंट और वेक्टर आर के बीच का एंगल ना, ठीक है। जैसे अपन यहाँ पे कॉस 90 पुट करेंगे तो पोजीशन एट इक्वेटोरियल ये कितना आ जाएगा जीरो, because cos 90 क्या होता है, because cos 90 क्या होता है, कॉस 90 होता है जीरो के बराबर। तो इक्वेटोरियल पे position become zero, it's as simple as that. मैं चाहूंगा कि आप पहले इस वाली कहानी का स्क्रीनशॉट लेंगे। Three two one ready go, super clear super done. चलो आगे बढ़े, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है बेटा। तो एक्सियल वाला भी करवा दिया, इक्वेटोरियल वाला भी करवा दिया, रैंडम वाला भी करवा दिया, सब की सब चीजें यहाँ पे एक साथ लिखी हुई थी। ये सब मैंने पूरा आपको स्क्रीनशॉट देने का मौका भी दे दिया। चलें अब आगे बढ़ते हैं बेटा, इससे आगे बढ़ते हैं। उसके बाद potential due to system of charges. भाई जब एक दो तीन नहीं एन नंबर ऑफ चार्जेस हैं तो जब पोटेंशियल फिर आप निकालोगे तो पोटेंशियल किसी भी पॉइंट पे जब निकालोगे तो पहले वाले की वजह से निकालो, फिर दूसरे वाले की वजह से निकालो, या ऐसा कर लूं मैं इसको we one we to बोल देता हूं, पहले वाले की वजह से निकाल लो, दूसरे वाले की वजह से निकाल लो, अप टिल एनथ वाले चार्ज की वजह से निकाल दो, ठीक है। Potential at any point is equals to, भाई पहले वाले की वजह से क्या होता है, के पहला वाला चार्ज, उसकी दूरी कितनी है तो are not one मान लो, ठीक है, मतलब नॉट वाले चार्ज से फर्स्ट वाले चार्ज की दूरी। उसके बाद दूसरा वाला चार्ज है, कितना पोटेंशियल प्रोड्यूस करेगा, के क्यू टू। उसके बाद जिस पॉइंट पे निकालना है वहां से सेकंड चार्ज की दूरी निकाल लो। अब टिल अब एनथ वाले का पोटेंशियल कितना होगा, तो के एनथ वाले का चार्ज अपॉन दूरी निकाल लो उस वाले पॉइंट पे और उस वाले सोर्स चार्ज से, ठीक है। तो ये अपने पास नॉर्मल तरह से आ जाएगा potential due to number of n number of charges, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। Three two one ready go, super clear super done. चलो ये वाला फंडा पूरा क्लियर है बेटा। अब अपन निकालने वाले हैं potential energy of four charge system, मतलब चार चार्जेस का अरेंजमेंट करेंगे, ठीक है। पहला वाला चार्ज Q1, उसके बाद दूसरा वाला चार्ज Q2, उसके बाद तीसरा वाला चार्ज Q3, उसके बाद चौथा वाला चार्ज होगा Q4, और इन सब के बीच में दूरी कितनी होगी भाई, यहां से यहां की दूरी होगी R14 के बराबर, यहां से यहां की दूरी होगी R34 के बराबर, यहां से यहां की दूरी होगी R23 के बराबर, और यहां से यहां की दूरी होगी R12 के बराबर। बेटा अभी भी कुछ चीजें छूट गई हैं, ठीक है सर, क्या छूट गया है, यहां से यहां की दूरी क्यों नहीं गिनी बेटा, R13 के बराबर, और यहां से यहां की भी दूरी गिननी पड़ेगी कितनी, R24 के बराबर, ठीक है। ये वाला फंडा समझ में आ रहा है, ये वाला फंडा समझ में आ रहा है। तो ये चार चार्जेस का सिस्टम बन गया। अब मैं निकालने वाला हूं इसकी पोटेंशियल एनर्जी। एक बार सेल्फ ट्राई भी तो करो, ठीक है, एक बार सेल्फ ट्राई करो, उसके बाद फिर इसको मैं सॉल्व करवाना स्टार्ट करता हूं। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये वाला फंडा आप लोग ने देख लिया होगा। अब निकालना है potential energy of this entire system. तो इसका बहुत सिंपल सा फॉर्मूला आया था बेटा, इसमें छह टर्म्स बनते थे, इसमें छह टर्म बनेंगे because यहाँ पे छह पेयर बनेंगे, ठीक है। तो के तो अपन ने बाहर निकाल लिया, के सब में कॉमन रहेगा। अब अंदर क्या बनेगा सर, तो पहले बनेगा यहाँ पे Q1 और Q2 का पेयर, डिस्टेंस कितनी है R12, इसकी बात हो गई। फिर बनेगा Q2, तुम अटक गए, फिर Q2 में अटक गए तुम यार, Q2 मतलब चार्ज है दूसरा वाला, ठीक है, बताइए यार। फिर उसके बाद Q3 और Q4 का पेयर बनेगा। अच्छा K तो बाहर निकाल लिया ना रे, K तो बाहर निकाल लो, ठीक है। फिर बनेगा Q3 का और Q4 का पेयर, तो Q3 और Q4 distance कितना है R34। उसके बाद Q4 का और Q1 का पेयर बनेगा, किसका बनेगा, Q4 का और Q1 का पेयर बनेगा। उसके बाद क्या बनेगा बेटा, 1 और 3 का पेयर बनेगा, किसका पेयर बनेगा, 1 और 3 का पेयर बनेगा। और उसके बाद बनेगा 2 और 4 का पेयर, किसका बनेगा बेटा, 2 का और 4 का पेयर बनेगा, 2 का और 4 का पेयर बनेगा। It's as simple as that. Potential energy है तो यूनिट ऑब्वियसली यहां पे क्या होगी, जूल्स के बराबर। It's as simple as that. हो गया। Three two one ready go, super clear super done. चलो आगे बढ़ेंगे इसमें अब, ठीक है।
The electric potential at 0.1 metre from a point charge is 50 volt. ठीक है, एक पॉइंट चार्ज होगा, एक पॉइंट चार्ज होगा, एक पॉइंट चार्ज होगा। उस पॉइंट चार्ज से कितनी दूरी पे बेटा, जीरो पॉइंट वन मीटर की दूरी पर इस पॉइंट पर पोटेंशियल जब देखा गया तो वो आ गया था 50 volt. Calculate the magnitude and sign. Sign में तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, पोटेंशियल पॉजिटिव आ रहा है, since potential is positive therefore charge भी क्या रहा होगा, पॉजिटिव। तो चार्ज में साइन कन्वेंशन में हमें कोई भी शक नहीं है। Now what is the magnitude of the charge? तो V is equal to क्या होता है बेटा, K Q by R। ठीक है, तो पोटेंशियल कितना है 50, K कितना होता है nine ten to the power nine, उसके बाद R कितना है तुम्हारे पास में 0.1 इंटू कितना है अपने पास Q। यहां जरा इसको मल्टीप्लाई करना, 50 को 0.1 से करेंगे तो 5 हो जाएगा, nine into ten to the power nine into ten to the power nine times Q हो जाएगा। यहां तक कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो Q यहां से क्या हो जाएगा बेटा, देयरफॉर Q यहां से हो जाएगा वन बाई नाइन या five by nine, one by nine या five by nine, five by nine, और यहाँ पे कितना हो जाएगा ten to the power nine minus का। ठीक है, तो five by nine ten to the power minus का नाइन। अब एक काम देखो बताऊं भाई, जब मैं वन को डिवाइड करता हूँ ना जीरो नाइन से तो मेरा आंसर जीरो पॉइंट वन वन आता है। ठीक है, तो ये जीरो पॉइंट फाइव फाइव हो जाएगा, तो zero point five five ten to the power कितना है माइनस का nine. It's as simple as that. बस बस बस, या five point five ten to the power minus ten coulomb कर लेना, जो भी तेरे को सही लगे वैसा कर ले। हो गया, three two one ready go, super clear super done. चलो आगे बढ़ेंगे इसमें। Infinite number of charges, each numerically equal to Q and of the same sign, are placed along the x-axis at 1, 2, 4, 8 and so on. ठीक है, find electric potential at x equal to 0. X equal to 0 पे निकालना है और infinite number of charges are placed numerically equal to Q. ठीक है, सारे के सारे आइडेंटिकल चार्जेस हैं बेटा। ठीक है, सारे के सारे कैसे हैं, आइडेंटिकल चार्जेस हैं। तो आपको ये वाला पॉइंट है x equal to 0, ठीक है, और ये फिर चलेगा और ये तो फिर चलता ही रहेगा टिल बोले तो इन्फिनिटी तक। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया बेटा, अब यहाँ पे जो पॉइंट्स हैं वो तो x equal to zero था, फिर x equal to one, फिर क्या हो जाएगा बेटा x equal to two metre, फिर क्या हो जाएगा बेटा x equal to four metre, फिर क्या हो जाएगा बेटा और दूर जाएंगे तो x equal to कितना हो जाएगा एट मीटर, फिर क्या हो जाएगा टिल इन्फिनिटी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है ना कि सब पॉइंट्स पे चार्जेस रखे हुए हैं। ठीक है, यहाँ पर भी चार्ज रखा हुआ है q के बराबर, यहाँ पर भी चार्ज रखा है q के बराबर, यहाँ पर भी रखे हैं q के बराबर, इन्फिनिटी तक में भी चार्ज कितना रखा हुआ है q के बराबर। ठीक है, अब निकालना है कितना पोटेंशियल होगा सेंटर पे, ठीक है, ठीक है, क्या निकालना है बेटा, कितना पोटेंशियल होगा इस सेंटर पे। सेंटर पे कोई चार्ज रख के नहीं रखा हुआ है, तो potential at centre is equals to पहले के क्यू बाई दूरी कितनी है वन, उसके बाद के क्यू बाई दूरी कितनी है यहाँ से टू, उसके बाद के क्यू बाई दूरी कितनी है यहाँ से फोर के बराबर है, उसके बाद चलते रहो चलते रहो तो के क्यू बाई दूरी कितनी है अपने पास इन्फिनिटी के बराबर, ठीक है। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है आप लोग को, जरूर क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे चार्जेस रखे हुए हैं। अब क्या होगा, के क्यू यहाँ से कॉमन निकाल ले तो ये हो जाएगा वन अपॉन वन प्लस क्या हो जाएगा वन अपॉन टू, उसके बाद क्या हो जाएगा बेटा ये देखो वन अपॉन वन हो चुका, वन अपॉन टू हो चुका, ये अपने पास, अच्छा उसके बाद फिर एट भी था तो ये अपने पास टू का स्क्वायर है, फिर ये क्या अपने पास वन अपॉन टू का क्यूब है, और फिर ये चलता रहेगा टिल इन्फिनिटी। अब जरा सिंपल सी बात पे गौर करना, ये अंदर बन रही है दरअसल एक जीपी, ठीक है, और यहाँ पे इसका जब infinite number of terms terms होते हैं तो यहाँ पे अपने पास समेशन करके फॉर्मूला क्या आता है, सुनो, के क्यू को तो रखो बाहर, उसके बाद ये अपने पास हो जाएगा A upon one minus R, ठीक है। तो ए कितना अपने पास, ए मतलब फर्स्ट टर्म, तो जो कि वन के बराबर है, अपॉन नीचे क्या होता है वन माइनस आर. आर कैसे निकलता है, तो आर निकालने के लिए बस ये करना पड़ता है कि यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा second term upon first term, ठीक है। तो सेकंड टर्म कितना है वन बाई टू, तो one by two upon one करेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। ये अपने पास आएगा पोटेंशियल, यहाँ तक मेरे ख्याल में कोई परेशानी आपको बिल्कुल नहीं आ रही होगी, ठीक है। तो के क्यू को के क्यू ही रहने देना, उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा वन अपॉन, ध्यान दे वन में से वन बाई टू माइनस होगा तो क्या बचेगा वन बाई टू बचेगा, ठीक है। तो ये अपने पास आंसर वाइज कितना हो जाएगा two K Q, it's as simple as that. मेरे ख्याल से ये वाला फंडा सुप्रीमली क्लियर हो गया होगा। जल्दी इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट लेंगे आप लोग बेटा। Three two one ready go, super done super clear, okay चलिए बढ़िया, क्लियर हो गया, पक्का पूरा फंडा क्लियर हो गया। अगले वाले पे कूद जाओ बेटा, अब क्या है तो रिलेशन है बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड की intensity and the potential difference, ठीक है। जरा इस डायग्राम पे आपको फोकस करना है, इसमें मैं कुछ कलाकारी आपके लिए और कर देता हूं, ठीक है। जैसे मान ले यहां पे ना, पहले इस पे ध्यान दे, बाकी चीज छोड़ दे रहे मेरे ऊपर, बाकी चीज छोड़ दे, बस इस पे ध्यान दे। मेरे पास यहाँ पे कोई एक बहुत ही तगड़ा सोर्स है पॉजिटिव का, मेरे पास यहाँ पे कोई एक बहुत ही तगड़ा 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 सोर्स है पॉजिटिव का, और ऊपर मैं अगर चाहूं तो मैं नेगेटिव का सोर्स रख भी सकता हूं, नहीं चाहूं तो नहीं भी रख सकता हूं, ठीक है। ये प्लस की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी है ये कहाँ जा रही होगी, प्लस की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी है ये जा रही होगी ऊपर की तरफ, ठीक है। अब जरा गौर करना, जैसे जैसे आप आगे की तरफ जाओगे वैसे वैसे आप सोर्स चार्ज से दूर जा रहे हो, ठीक है। जैसे जैसे आप आगे की तरफ जाओगे तो वैसे वैसे आप सोर्स चार्ज से दूर जा रहे हो। तो सोर्स चार्ज से दूर जाने पे इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी भी कम होती है। खैर यहाँ तो मान लिया गया है कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी है, लेकिन सोर्स चार्ज से मैं दूर जाऊंगा तो पोटेंशियल की तो वैल्यू कम होगी। तो बेटा ए वाले का पोटेंशियल कितना मान के रखा गया है, यहाँ पे वी मान के रखा गया है, और जो दूसरा वाला प्लेट है वो सोर्स चार्ज से दूर है तो उसका पोटेंशियल कितना मान के रखा है बेटा, वी माइनस डी वी, ठीक है। ये डिस्टेंस बहुत ही छोटा हमने लेके रखा हुआ है, जो डिस्टेंस है ना बेटा यहाँ पे, सेपरेशन डिस्टेंस इन दोनों के बीच का, ये डिस्टेंस अपन ने लेके रखा है बहुत छोटा dr, ठीक है। तो पोटेंशियल में भी बहुत जरा सा लॉस होगा, v माइनस डी वी हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर जो अल्टीमेटली फॉर्मूला बन करके निकलता है ना, सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन बनते हैं इसके ऊपर, ठीक है। तो ये फॉर्मूला क्या होता है, E is equals to minus का dV upon dr। किसी भी चीज को अगर मैं डिस्टेंस से डिवाइड करता हूं ना तो वो उसका ग्रेडियंट बन जाता है। तो इसी फॉर्मूले में हमें समझ में आता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी को पोटेंशियल ग्रेडियंट भी कहा जा सकता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की intensity can also be called as the potential gradient. अब तक हम इसको इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी के नाम से जानते थे, लेकिन अब हम इसको जानेंगे पोटेंशियल ग्रेडियंट के नाम से। किस नाम से बेटा? पोटेंशियल ग्रेडियंट के नाम से। मेरे ख्याल से ये वाला फंडा भी आपके लिए पूरा सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। तो जल्दी से आप इस कहानी का स्क्रीनशॉट लेंगे पहले। Three two one ready go, super done, super clear. Main formula, important formula, एक तरफा फॉर्मूला, ठीक है। चलो पूरा फंडा क्लियर हो गया। ये रहेगा अपने पास में final relation, E is equals to minus का dV upon dr, E is equals to minus का dV upon dr। अगर पोटेंशियल, जैसे मान ले मान ले मान ले अगर पोटेंशियल जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ r का फंक्शन है, ठीक है, अगर पोटेंशियल सिर्फ और सिर्फ r का ही फंक्शन है तब इलेक्ट्रिक फील्ड की intensity is minus differentiation of potential with respect to distance, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा हो जाता है, बट if अगर ऐसा हो जाता है कि potential is a function of x का भी फंक्शन है, y का भी फंक्शन है, z का भी फंक्शन है, तो तब जाकर के आपको करना पड़ता है पार्शियल डिफरेंशिएशन, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी x पर भी आएगी, y पर भी आएगी और z पर भी आएगी, ठीक है। आया समझ? इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी x पर भी आएगी, y पर भी आएगी और z पर भी आएगी। It's as simple as that. जब पार्शियल डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में करोगे तो उस समय y और z को कांस्टेंट मान लेना, y के रिस्पेक्ट में करोगे तो x और z को मान लो कांस्टेंट, और जब z के रिस्पेक्ट में करोगे तो x और y को मान लो constant. It's as simple as that. मेरे ख्याल में ये वाला फंडा आपके दिमाग में सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। तो जल्दी से पहले इस कहानी का स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी करना बेटा। Three two one ready go, super clear, super done, हो गया। चलो पक्का, ओके, आगे बढ़ते हैं इसको बेटा।
ओके, तो नेगेटिव साइन जो है ना, हमारे बेसिक फॉर्मूले में जो नेगेटिव साइन आ रहा है वो दरअसल क्या बताता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जाने पर इंटेंसिटी, अच्छा इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी के डायरेक्शन में जाने पर पोटेंशियल की वैल्यू रिड्यूस हो जाएगी। किसकी वैल्यू बेटा? पोटेंशियल की जो वैल्यू है ना वो रिड्यूस हो जाएगी। यहां देखो इलेक्ट्रिक फील्ड कहां जा रहा है, ऊपर की तरफ। अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जा रहा हूं मतलब मैं ए से बी जा रहा हूं, और जब मैं ए से बी जाऊंगा तो हमें क्या समझ में आता है कि हम ए से बी जा रहे हैं मतलब हम सोर्स चार्ज से दूर जा रहे हैं, और सोर्स चार्ज से दूर जाने पर पोटेंशियल की वैल्यू लिटरली डिक्रीज हो जाती है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? पक्का आया समझ में? तो यहां पे लिख लेना बेटा कि negative sign shows that the direction of electric field is the direction of decreasing potential. ठीक है, चलिए ओके, अब आते हैं ईपीएस पे, मतलब इक्वी पोटेंशियल सरफेस पे। किस पे आ गया बेटा? Equipotential surface. And as the name suggest, as the name suggest, अगर इक्वी पोटेंशियल सरफेस है तो एक ऐसा सरफेस है जिसके हर पॉइंट पे potential is same. Equipotential surface है तो एक ऐसा सरफेस है जिसके हर पॉइंट पर पोटेंशियल की वैल्यू जो है वो कांस्टेंट रहने वाली है, सेम रहने वाली है। सबसे सिंपल एग्जांपल तुमको बताता हूं मैं, सबसे ज्यादा सिंपल एग्जांपल मैं तुमको अगर बताऊं ना तो ये रहेगा तुम्हारे पास में, ठीक है। मान लो अपने पास में एक स्फीयर है और इसके एकदम सेंटर पे मैंने कोई चार्ज लिया है क्यू के बराबर, ठीक है। तो अब अगर मैं डिस्टेंस मेजर करना शुरू करूंगा सरफेस पे तो यहां से यहां तक भी आर ही होगा, यहां से यहां तक भी आर ही होगा, और यहां से यहां तक भी कितना होगा, आर ही होगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कुछ और तुम्हारे दिमाग में तो नहीं आ रहा है? ये डिस्टेंस भी आ रहा है, ये डिस्टेंस भी आ रहा है, ये डिस्टेंस भी आ रहा है, सेंटर पे कोई चार्ज रखा हुआ है। तो इस चार्ज की वजह से मैं यहां पे निकालूं पोटेंशियल, या यहां पे निकालूं, या फिर यहां पे निकालूं, सब जगह पोटेंशियल सेम आएगा, ए पर भी, बी पर भी, सी पर भी। और कितना आएगा पोटेंशियल? के क्यू बाई आर, ठीक है। तो देयरफॉर ये जो मैंने सरफेस बना के रखा है ना, इस सरफेस को मैं कह दूंगा कि ये है ई पी एस, मतलब इक्वी पोटेंशियल सरफेस। एग्जाम्पल के तौर पे सबसे सिंपल एग्जाम्पल मैंने आपके सामने पेश कर दिया है। मैं चाहूंगा कि इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें ताकि कहानी में आपको आगे कोई दिक्कत ना आए। हो गया पक्का? चलो, तो this was example for EPS. वही यहां पे लिखा हुआ है, equipotential surface is that surface at every point of which the value of electrostatic potential is exactly the same. It's as simple as that, ठीक है। उसके बाद बाय डेफिनेशन भाई हम जानते हैं यार कि यार वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस। अब अगर मान ले कि मैं किसी चार्ज को, ठीक है, मान ले मेरे पास कोई चार्ज है, तो मैं उस चार्ज को ना ए वाले पॉइंट से अगर मैं ऐसे घुमा करके बी वाले पॉइंट तक लेके जाने का ट्राई कर रहा हूं, मेरे पास कोई चार्ज है क्यू नॉट, मैं उसको ऐसे मूव करवाने का ट्राई कर भी रहा हूं, पता है क्या होता है? देखो, work done in moving a charge on EPS is zero. अगर मैं किसी भी चार्ज को मूव करवा रहा हूं ईपीएस पे तो कोई वर्क डन नहीं करना पड़ता। Work done in moving a charge on EPS is zero. Equipotential surface पे चार्ज को मूव करवाने में कोई वर्क नहीं करना पड़ता है। देख लो, चेक कर लो। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस। तो वर्क का फॉर्मूला चार्ज, भैया पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा? बी पे माइनस ए पे। भाई जितना पोटेंशियल बी पर है उतना ही पोटेंशियल ए पर है। तो भैया ये अपने पास क्या हो जाएगा? V माइनस we, और यहाँ पे तेरे पास वर्क कितना आ जाएगा? जीरो। इसका मतलब ultimately work done in moving a charge on the EPS is exactly zero. ये रहा तुम्हारे पास में पूरा स्टेटमेंट, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो। 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो ओके, फंडा पूरा क्लियर है, फंडा पूरा सुप्रीमली क्लियर है। तो यहाँ पे वही लिखा हुआ था कि वर्क डन तो करना ही नहीं पड़ेगा, the work done is basically zero अगर ईपीएस पे मूव करवा रहे हो तो, ठीक है, वर्क डन वाज जीरो। उसके बाद यहां से क्लियर करते हैं इसको। इसका एक और तरीका है बोलने का कि भैया यहाँ पे एंगल हो जाएगा 90 डिग्री के बराबर, तो फिर अपना आंसर जो है वो आ जाएगा जीरो के बराबर। एक तरीका ये भी है, ठीक है, ओके। वेरियस इक्विपोटेंशियल सरफेसेस, यहाँ पे कुछ डायग्राम्स हैं जो बोर्ड एग्जाम में कई दफा पूछे जा चुके हैं बनाने के लिए। तो मैं आपको बता दूं, पहले एक काम करना पड़ेगा, स्क्रीन से हटना पड़ेगा ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकें। ये बना के रखा हुआ है equipotential surfaces due to a point source charge, ठीक है भाई, छोटा सर्कल, बड़ा सर्कल और बड़ा सर्कल और भी बड़ा सर्कल, जितने सर्कल तुम बनाओगे keeping charge at the centre, वो सारे के सारे सर्कल, वो सारे के सारे स्फीयर जो होंगे वो कहलाएंगे इक्विपोटेंशियल सरफेस, ठीक है। ये वाला फंडा आ गया समझ में, ये ईपीएस था due to a point source charge. उसके बाद यहां पे स्क्रीन से मैं हट जाता हूं बेटा, क्या लिखा हुआ है, for uniform electric field along X axis, यहां पे मैंने लगा दी इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी को along the negative Y axis, ठीक है। तो इस वाले केस में जो सारे के सारे ईपीएस होंगे ना वो बेसिकली प्लेन्स होंगे which are perpendicular to that particular axis, ठीक है। इसको मैं एक बार आपके लोग के लिए यहां बना सकता हूं, ठीक है, दो मिनट ध्यान देना, देख लो, ये मैंने बना दिए हैं प्लेन लैमिनास, एक लैमिना मैंने ये बना दिया। ऐसी क्या है कि अपन यहाँ पे ना बहुत सारे लैमिनास को बना सकते हैं और ये सारे के सारे जो है ना वो इलेक्ट्रिक फील्ड के दरअसल नॉर्मल होने वाले हैं। ये सारे के सारे जो लैमिनास होंगे ना वो इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी के बाकायदा नॉर्मल होंगे, जरा गौर करते हुए चलना। ये आ गई इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी, टक करके टक करके टक करके, ठीक है, यहां से निकल जाएगी बेटा, जरा गौर करना अच्छे से, यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी ऐसे निकल जाएगी टक, ऐसे निकल जाएगी टक, निकल जाएगी टक, ठीक है। और उसके बाद फिर यहां से निकल जाएगी ऐसे बाहर करके, ठीक है, यहां से निकल जाएगी ऐसे बाहर करके, और यहां से निकल जाएगी ऐसे बाहर करके। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो ये अपन ने क्या बना दिया बेटा, ऐसे बहुत सारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं जो इस लैमिना के थ्रू पास हो रही हैं। तो सारे का सारा जो प्लेन अपन ने बना के रखा है ना, वो दरअसल इक्विपोटेंशियल सरफेस है, ऐसी इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी के लिए जो किसी एक एक्सिस पे चल रही है और बाकायदा यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो मैं चाहूंगा आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी। Three two one ready go, super clear super done. क्या शानदार था यार ये तो। चलो आगे बढ़े, तो ये वाला फंडा हो गया। अगले वाला देख लो बेटा, equipotential surface for an electric dipole. Board exam में कई दफा ऐसा वाला सवाल आ चुका है, तो आपको ये बना करके आना पड़ेगा। हो गया, चलें आगे बढ़ें। उसके बाद equipotential surface for two identical positive charges, ठीक है, वैल्यू भी सेम है, साइन कन्वेंशन भी सेम है, आइडेंटिकल पॉजिटिव चार्जेस। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया बेटा। Three two one ready go, super clear super done. चलो भैया आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद potential energy of a system of charges, जो कि हम पहले से ही देख चुके हैं। कुछ नहीं करना होता भैया, चार्जेस को सेटअप करने के लिए कितना वर्क करना पड़ गया है वही वर्क बन जाता है potential energy for a charge system. इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, मेरे साथ ले लो यार। Three two one ready go done. चलो, और ये रहेगा formula for two charge system. जब इनके आने से पहले कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं थी, ये वाला फॉर्मूला कब आएगा बेटा, जब इनके आने से पहले कोई इलेक्ट्रिक फील्ड थी ही नहीं, यही पहले पहली बार आए थे, पहले Q1 आया होगा फिर Q2 को लेके अपन आ गए होंगे। तो ये रहेगा पोटेंशियल एनर्जी के Q1 Q2 upon R। याद रखना R का स्क्वायर नहीं है बेटा, R का स्क्वायर कहां पे आता है, वो आता है फोर्स वाले केस में, ठीक है। हो गया, आगे बढ़े। ये तब की कहानी है जब पहले से ही कोई एक्सटर्नल फील्ड मौजूद हो। मैंने क्या बोला था यहाँ पे, Q1 को पहली बार लाए, उसके बाद Q2 को लाए, तो ये रहेगा एनर्जी। लेकिन मान ले कि अगर कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड पहले से ही मौजूद है तो Q1 के को लाने के टाइम पे इतना वर्क करना पड़ेगा, वर्क का फॉर्मूला वैसे भी होता है चार्ज इनटू पोटेंशियल, ठीक है। फिर Q2 को लाने के टाइम पे ये वाला वर्क करना पड़ेगा। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, जब मैं Q2 को ला रहा हूं तब तो Q1 पहले से मौजूद है, तो उसका उसके अकॉर्डिंग भी तो वर्क करना पड़ेगा ये वाला, तो ये तीनों को ऐड करना पड़ेगा। ये तब है जब ये दोनों चार्जेस को हम एक ऐसे स्पेस में ला रहे हैं जहां इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी पहले से काम कर रही थी, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है बेटा, इसका स्क्रीनशॉट लो। Three two one ready go, super clear super done, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो यहां तक का फंडा पूरा क्लियर चल रहा होगा। तो बेटा ये Complete Chapter Revision में इस कहानी को स्पीड अप देना पड़ता है और मैं आपको हर एक पॉइंट सुप्रीम तरह से क्लियर करते हुए चल रहा हूं, बेस्ड न्यूमेरिकल्स भी करवाते हुए चल रहा हूं। That was about electrostatic potential, ठीक है। और अब कहानी स्टार्ट होने वाली है about about capacitor and its capacitance. हम लोग पहले देख चुके हैं बेटा क्लास टेंथ में, ये डिवाइस था रेजिस्टर, इसका सर्किट सिंबल ये रहा। इसके पास प्रॉपर्टी थी रेजिस्टेंस, तो वैसे ही क्या होता है, एक डिवाइस होता है कैपेसिटर, इसके पास प्रॉपर्टी होती है Capacitance, ठीक है। एक और बहुत ही प्यारी सी बात, रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती थी बेटा, ओम्स होती थी। रेजिस्टेंस की यूनिट क्या होती थी बेटा, ओम्स होती थी। और Capacitance की यूनिट क्या होती है बेटा, फैरेड होती है। क्या होती है बेटा, फैरेड होती है। रेजिस्टर का बेसिकली काम क्या होता है कि ये करंट के फ्लो को अपोज करता है, रेस्ट्रिक्ट करता है, ठीक है। लेकिन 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 जहां तक बात है कैपेसिटर की, तो कैपेसिटर या कंडेंसर भी बोल दो, कैपेसिटर या कंडेंसर का का काम क्या होता है कि ये चार्जेस को स्टोर करते हैं। It's as simple as that, ठीक है। तो यहां पे एक दफा इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं कहानी में आपको हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करते हुए चलूंगा। इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर अपन कहानी में आगे बढ़ते हैं। चलें ठीक है, बहुत शानदार। तो ये वाला फंडा आपको समझ में आ गया कि कैपेसिटर जो होता है उसका काम क्या होता है बेटा, वो चार्जेस को स्टोर करता है। It's as simple as that. क्या कहता है, चार्जेस को स्टोर करता है, ठीक है। ओके, तो electrical capacitance of a conductor is related to the ability to store the amount of charge. Okay, अब यहाँ पे ना एक बहुत ही सिंपल सा फंडा है बेटा, मैं आपको जरा बताते हुए चलता हूं। जैसे मान लो अगर किसी बॉडी के पास चार्ज का अमाउंट ज्यादा है तो उसका पोटेंशियल भी ज्यादा होगा। It's as simple as that, ठीक है। अगर चार्ज का अमाउंट ज्यादा है किसी बॉडी के पास तो उसका पोटेंशियल भी ज्यादा होगा। अब जैसे अपन यहाँ पर इक्वल टू लगाते हैं ना, तो आ जाता है प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट सी। जैसे इक्वल टू लगाओगे तो क्या आ जाएगा बेटा, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट सी आ जाएगा। C is called as the capacitance, ठीक है, प्रोपोर्शनैलिटी सी आ जाएगा and this C is called as the capacitance. It's as simple as that. C is called as the capacitance, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, it's as simple as that, ठीक है। ओके, तो Q is proportional to V हो चुका है, तो Q is equal to क्या हो चुका है, CV के बराबर हो चुका है। अब एक बात यहां समझ लीजिएगा, जो C आया है ना, मतलब जो Capacitance आया है वो ना ही Q पे डिपेंड करता है ना ही V पे डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है shape and size of the conductor and the material medium surrounding, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। और बाकी Q और V पे डिपेंड नहीं करता है। क्यों डिपेंड नहीं करता है भाई? मैंने Q को अगर चेंज कर दिया तो V भी उतने ही अमाउंट से चेंज हो जाएगा, अल्टीमेटली वो फैक्टर कट जाएगा जिस अमाउंट से चेंजेस आए थे, तो फिर देयरफॉर C remains constant, मतलब independent of Q and V, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। तो दिमाग में अभी फॉर्मूला एकदम डन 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 कर लो, Q is equal to CV का फॉर्मूला, ठीक है। Smaller units of capacitance, capacitance की छोटी मोटी यूनिट्स क्या होती है, जैसे ये म्यू का मतलब होता है माइक्रो, इसका मतलब क्या, ten to the power minus six. कई बार आप, आपको देखने को मिल जाएगा कि छह माइक्रो फैरेड का Capacitance है। क्या है बेटा, छह माइक्रो फैरेड का Capacitance है। तो ये जो कैपेसिटी है ना, पहली बात तो कैपेसिटी की यूनिट वैसे होनी चाहिए थी क्या, वो Q is equal to CV, तो कूलम पर वोल्ट होनी चाहिए थी, लेकिन फैरेड में इसको अपन लिख के चलते हैं, ठीक है। तो सिक्स माइक्रो मतलब दस की पावर माइनस छह farad, it's as simple as that. Milli farad भी होता है, पीको फैरेड भी होता है, ठीक है।
नैनो फैरेड भी होता है। माइक्रो माइक्रो फैरेड मतलब 10 to the power minus six, ten to the power minus six, ten to the power minus twelve हो जाएगा। It's as simple as that. अगर आपको उसका स्क्रीनशॉट लेना है तो भैया शर्माने वाली क्या बात है, ले लो उसका screenshot. 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो आगे बढ़े, ठीक है, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। Now capacity of an isolated spherical conductor, ठीक है, एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर ये रहा आपके सामने, तो इसकी कैपेसिटी क्या होगी? इसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है C is equals to four pi epsilon naught R. बहुत ही बेसिक डेरिवेशन है। क्या डेरिवेशन है? इस कंडक्टर को चार्ज दे दिया Q के बराबर, इसका रेडियस था R के बराबर, तो इसका पोटेंशियल क्या हो जाएगा भैया? V is equals to K Q by R. उसमें K क्या होता है? One by four pi epsilon naught, ठीक है। उसके बाद Q is equals to C V होता है, तो C क्या हो जाएगा? Q by V। C क्या हो जाएगा? Q by V, और V क्या होता है बेटा? K Q by R। तो बस फॉर्मूले के अंदर पुट कर दिया, काटा पीटी मचा दी, तो जो बचा वो बचा C is equals to four pi epsilon naught R. C is equals to just four pi epsilon naught R. It's as simple as that. ये रहा आपके पास पूरा का पूरा सोल्यूशन, डन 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 डन। मेरे ख्याल में यहां तक तो कोई परेशानी आपको बिल्कुल नहीं आ रही होगी। तो अच्छा, यहां से ना एक और बहुत लाजमी सी बात है जो कि मैं आपके दिमाग में पिच करना चाहूंगा। देखो भाई, अगर कैपेसिटर बड़ा होगा तो उसकी कैपेसिटी ज्यादा चार्ज को स्टोर करने की होगी, ठीक है, मतलब somehow C should be proportional to R, और फॉर्मूला वाइज आ भी रहा है कि हाँ भैया प्रोपोर्शनल टू आर है, ठीक है। एक और बड़ी नाजुक सी बात आपके दिमाग में डालनी है सर, वो बात क्या है बेटा? कभी भी अगर आपको देखने को मिल गया एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो इसे कहा जाता है एप्सिलॉन आर, ठीक है। एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट को कहा जाता है एप्सिलॉन आर, जिसका मतलब होता है रिलेटिव परमिटिविटी, और इसी को कैपिटल के बोले तो बोले तो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी बोला जाता है। क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई? एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट को एप्सिलॉन आर भी कहा जाता है, also called as the dielectric constant. It's as simple as that, ठीक है। तो मैं चाहूंगा इस वाली पूरी कहानी का आप स्क्रीनशॉट ले लें, फिर मैं आपको कहानी में और आगे लेके चलता हूं, ठीक है। ये वाला पूरा फंडा क्लियर हो गया। 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो ओके, अब क्या होता है ना, मैंने कहा था आपसे कि Capacitance जो है वो डिपेंड करता है shape and size of the capacitor के ऊपर और मटेरियल मीडियम के ऊपर, ठीक है। तो हमको ना बेसिकली दो तरह के देखने हैं कैपेसिटर। एक देखना है अपने को पीपीसी, जिसका मतलब होता है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, और दूसरा अपने को देखना है स्फेरिकल कैपेसिटर, ठीक है। एक देखना है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, दूसरा देखना था स्फेरिकल कैपेसिटर। ये अपन देख चुके हैं स्फेरिकल वाला, जो कि मैंने दिखा दिया four pi epsilon naught R. अब दिखाऊंगा पीपीसीबी, ठीक है। तो जरा पहले आगे बढ़े, यहाँ पे जरा एक चीज देख लें कि अगर कैपेसिटी आपको अर्थ की निकालनी है, क्या निकालनी है? कैपेसिटी अगर आपको अर्थ की निकालनी है तो ऑब्वियसली फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C is equal to four pi epsilon naught R.
हाँ कि ना? तो यहाँ पे आर बेसिकली क्या हो जाएगा, रेडियस ऑफ अर्थ। यहाँ पे आर को आप क्या लिखेंगे, रेडियस ऑफ अर्थ लिख देंगे, ठीक है। अगर आप अर्थ की कैपेसिटी निकालना चाह रहे हैं तो रेडियस ऑफ अर्थ सब लोग जानते हैं 6400 किलोमीटर, 6400 किलोमीटर, तो 6400 और किलोमीटर मतलब 10 टू द पावर 3 मीटर निपट गया, तो c is equal to 4। बेटा पाई का मतलब क्या है, 3.14, उसके बाद एप्सिलॉन नॉट का मतलब क्या है, 8.85 10 टू द पावर माइनस का 12। उसके बाद यहाँ पे रेडियस आ चुका है, तो ये हो जाएगा 6.4 10 की पावर 6, 6.4 10 की पावर 6। जैसे आप इसको पूरा सॉल्व आउट करेंगे ना बेटा, जैसे आप इसको पूरा सॉल्व आउट करेंगे तो आपका आंसर जो आएगा वो अप्रोक्सीमेटली 700 माइक्रो, 711 माइक्रोफैराड के आसपास आ जाएगा अपना आंसर, ठीक है। तो ये रहेगी कैपेसिटी ऑफ अर्थ। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लें। 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो आगे बढ़ते हैं, फंडा पूरा क्लियर है आप लोग के दिमाग में मेरे ख्याल से। ओके, अब आते हैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के ऊपर। किस पे आ रहे हैं बेटा? Parallel plate capacitor. बहुत ही शानदार सा डायग्राम बना के रखा है यहाँ पे। एक प्लेट ही है, नीचे वाली प्लेट नीचे रही, ठीक है। ये दोनों प्लेट्स एक दूसरे के पैरेलल है ना, तो इन दोनों प्लेट्स को मिला करके बनता है एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। और इसकी जो कैपेसिटी होती है देखना, कैपेसिटी, अच्छा बीच में क्या भरा हुआ है, एयर फ्री स्पेस या वैक्यूम मान ले तो सी नॉट लिख देंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा epsilon naught A by D. क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ पे आ जाएगा epsilon naught A by D. ये वाला फंडा पूरा क्लियर है आपको, पक्का पक्का पक्का। अच्छा, अगर इसके अंदर मान लो, अगर ऐसा हो गया कि इसके अंदर मैंने कुछ मटेरियल मीडियम को प्लेस कर दिया, ठीक है, कोई सा भी मीडियम मैंने प्लेस कर दिया है, तो अब जो कैपेसिटी आएगी वो फिर उस पर्टिकुलर मीडियम में आएगी, तो मैं एप्सिलॉन नॉट यूज नहीं कर सकता क्योंकि नॉट लगता है फॉर एयर फ्री स्पेस या वैक्यूम के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ एप्सिलॉन लिखना पड़ेगा, अब यहाँ पे ए अपॉन डी कर देना। अब तो अपन जानते हैं, जैसे इसको अपन ने डिवाइड करा, C M upon C naught करा, मान ले मान ले मान ले C M upon C naught करा, ये A upon D, A upon D गायब हो जाएंगे, तो बचेगा epsilon upon epsilon naught which is basically epsilon R. तो यहां से ये फॉर्मूला जो है ना, आपको अगर याद दिला दूं मैं, अगर आप लोगों ने रिकॉर्डिंग अटेंड की है मेरी तो आपको पता होगा मैंने बताया था चमको नाम का फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला बेटा? चमको नाम का फॉर्मूला। ये रहा चमको, ठीक है, ये रहा चमको। It's as simple as that. कोई दिक्कत तो नहीं, जल्दी इसका पूरा स्क्रीनशॉट ले लो। सब चीजें यहाँ पे लिख के रखी हुई हैं। ए का मतलब क्या होता है और डी का मतलब क्या होता है, ठीक है। Separation distance between the plates D था और ए था area of the each plate. Main formula आपके सामने ये रहा और मैं चाहूंगा कि आप यहाँ पे ना ये नॉट लगा दें। हालांकि क्या अगर एप्सिलॉन नॉट लगा हुआ है ना तो सी नॉट लगाने की ऐसा जरूरत नहीं होती है, लेकिन फिर भी कभी कहीं अपन कंफ्यूज ना हो जाएं, इससे बचाने के लिए मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। तुमने नोट डाउन तो कर ही लिया होगा। ओके, आगे बढ़ेंगे बेटा।
अब आते हैं capacitance of a parallel plate capacitor with a conducting slab. अगर कंडक्टिंग स्लैब आपने इंसर्ट कर दिया है तो क्या फर्क पड़ जाएगा capacitance of a parallel plate capacitor पे। तो यहाँ पे इसकी सपोर्टिंग थ्योरी देके रखी हुई है और इसका जो मेन फॉर्मूला है, सपोर्टिंग थ्योरी देके रखी है और इसका जो मेन फॉर्मूला है ये हो जाता है C is equal to C naught upon one minus T upon D. ठीक है भाई, आप लोग सब जरा इस बात से वाकिफ हो जाएं कि D का मतलब क्या होता है, सेपरेशन डिस्टेंस। ठीक है, किसके बीच का सेपरेशन डिस्टेंस, उन दोनों प्लेट्स के बीच का। ठीक है, separation distance between plates of PPC, separation distance between plates of PPC का मतलब होता है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। पहली बात तो ये हो गई, ये होता है अपने पास सेपरेशन डिस्टेंस। और अगर मैं टी की बात करूं तो टी क्या हो जाता है भाई, T is the thickness of the conducting slab. T क्या हो जाएगा बेटा, T is the thickness of the conducting slab. T is the thickness of the conducting slab. यहां तक कोई परेशानी मेरे ख्याल से आपको नहीं आ रही है। T is the thickness of the conducting slab, it's as simple as that. मैं चाहूंगा जल्दी से इस पूरी कहानी का आप स्क्रीनशॉट लें और इसको फिर सपोर्ट करने वाली थ्योरी का स्क्रीनशॉट भी मैं आपको दिलवाता हूं। हो गया, three two one ready go, super clear super done. चलो ओके, बढ़िया, सही जा रहे हैं, सही जा रहे हैं, एक तरफा जा रहे हैं। और ये तो इसकी बेसिक कहानी थी ही, तो आप जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लें। याद रखें यहाँ पे लिखा हुआ है सेकेंड लाइन में T is less than D, मतलब जो कंडक्टिंग स्लैब है उसकी थिकनेस कम है, कंडक्टिंग स्लैब की थिकनेस कम है as when compare to the separation distance between the two plates. आ गया पूरा फंडा क्लियर है, चलें आगे बढ़ेंगे फिर उसमें और क्या दिक्कत है। ओके, मेन फॉर्मूला आप लोग देख चुके हैं। अब आता है यहाँ पे conducting capacitance of a parallel plate capacitor with a dielectric slab, with a dielectric slab. तो डाइइलेक्ट्रिक स्लैब है तो फिर डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का होना यहाँ पे बहुत लाजमी सी बात है। मैं यहाँ पे पूरा सेटअप करके आपको दिखाता हूँ। देखो ये अपने पास है बेटा पैरेलल प्लेट, ये बनाया अपन ने क्या सर, पैरेलल प्लेट बना दिया, और इन दो प्लेट्स के बीच का जो सेपरेशन डिस्टेंस है वो अपन ने कितना ले लिया बेटा, डी के बराबर ले लिया। यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। अब इसके बीच में हमने भर दिया है एक कंडक्टिंग स्लैब, इसके बीच में हम सॉरी मतलब डाइइलेक्ट्रिक स्लैब, सवाल के अनुसार इसके बीच में भर के रख दिया है एक डाइइलेक्ट्रिक स्लैब जिसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट था के के बराबर। इसका जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट था ना बेटा, इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट था के के बराबर। बोलो भाई यहां तक कोई दिक्कत, बोलो भैया यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है, बोलो भैया यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है। ये रहा इसका डाई, इसका डाइइलेक्ट्रिक स्लैब और डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, इसकी जो अपने पास थिकनेस है ना, इसकी थिकनेस अपन ले लेते हैं टी के बराबर, इसकी थिकनेस ले ली अपन ने कितनी, टी के बराबर। पक्का चल रहा है, पूरा सही चल रहा है। अब यहाँ पे जो Capacitance निकल करके आती है वो जरा गौर करना, बहुत ही शानदार सा फॉर्मूला है। Capacitance, अब तो ये मीडियम के साथ ही है तो इसका फॉर्मूला हो जाता है एप्सिलॉन not A अपॉन में नीचे आ जाता है D minus T plus T upon नीचे क्या आ जाता है के, और इस के का मतलब क्या होता है बेटा, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब प्लस लिख के रखा हुआ है, तो epsilon naught A upon D minus T, ये प्लस है, फिर टी अपॉन के है, ये रहेगा इसका पास main formula. It's as simple as that. क्या कहते हो, क्या कहते हो, क्या कहते हो? तो this is the main formula when a dielectric slab is introduced between the conducting plates of the capacitor. तो ये रहा अपने पास पूरा स्क्रीनशॉट लेने का मौका। 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो भैया एक तरफा शानदार क्लियर करें। अब आते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ नोड पे। बेटा यहाँ पे अब ये चैप्टर ना एंडिंग की तरफ आ चुका है और एंडिंग में अपने को पढ़ने पड़ते हैं यहाँ पे सर्किट्स। क्या पढ़ने पड़ते हैं? सर्किट्स पढ़ने पड़ते हैं कैपेसिटर के। तो यार सर्किट में देखो बेसिकली क्या होता है, दो तरह के होते हैं कॉम्बिनेशन, या तो होगा सीरीज कॉम्बिनेशन या तो होगा पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए क्या होता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए क्या होता है, इन सबसे पहले हमको ये समझना बहुत जरूरी है कि नोड क्या होता है, ठीक है। नोड एक ऐसा पॉइंट होता है बेटा जहां पे जाकर के मिनिमम तीन वायर्स कनेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो node is a point in the circuit, white से नहीं करेंगे यार। Node is a point in the circuit at which minimum three parts of the wire are connected, ठीक है। नोड एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पे कम से कम three parts of the wire are basically connected at that particular point. It is as simple as that. मेरे ख्याल में यहां तक कोई भी परेशानी आपको बिल्कुल नहीं आ रही होगी, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है। चलो ओके, अब जरा ध्यान देते हुए चलना क्या होता है। तो नोड जैसे मान ले फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास एक रेजिस्टर ये है, एक कैपेसिटर ये है, एक रेजिस्टर ये है, ठीक है। तो आप सब लोग तरीके से जरा देखें इसको, तो ये वाला जो पॉइंट है ना, this is effectively a node. ये वाला जो पॉइंट है this is effectively a node, because तीन वायर के पाथ यहां से आपको जुड़ते हुए नजर आ रहे होंगे। एक तो ये वाला पाथ है, दूसरा ये वाला पाथ है, तीसरा ये वाला पाथ है। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, पक्का। तीन से ज्यादा भी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तीन से ऊपर भी कर सकते हो। जैसे मान ले एक मैंने यहाँ निकाल लिया, एक कैपेसिटर ये ले ले, ठीक है, तो भैया चार हो गए, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो नोड का ये वाली कहानी होती है। अब अगर डिवाइसेस को सीरीज में रहना है तो सबसे जरूरी बात यह है कि उनके बीच में कोई नोड नहीं आना चाहिए, ठीक है। यहां लिखा हुआ है, सब लिखा हो तुम्हारे लिए बेटा। Devices are said to be in series combination when there is no node. Devices are said to be in series combination when there is no node present between them. उनके बीच में कोई भी नोड नहीं आ रहा है तभी जाकर के वो सीरीज कॉम्बिनेशन कहलाते हैं। फॉर एग्जांपल यहां देख लो, एक रेजिस्टर है, एक रजिस्टर ये है। अब मैं रजिस्टर वाले एग्जांपल क्यों दे रहा हूं, बिकॉज हम लोग टेंथ में वही पढ़ के आए थे, ठीक है। तो ये बाकायदा सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक है। अगर मैं कैपेसिटर की बात करूं तो पहला कंडेंसर, दूसरा कंडेंसर, तीसरा कंडेंसर। कैपेसिटर को कंडेंसर भी कहते हैं प्यार से, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। ये बाकायदा सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक है। लेकिन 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 अगर मैंने ऐसा कर दिया, यहाँ पे C one, C two, C three सब सीरीज कॉम्बिनेशन में थे, लेकिन अगर मैंने यहाँ पे ऐसा कर दिया कि एक कैपेसिटर यहां लगा दिया मान ले, ठीक है, तो पता है क्या होने वाला है, अब क्या होने वाला है, यहाँ पे ना सिर्फ सिर्फ ऐसा होगा कि जो C1 और C2 है, जरा गौर करें, यहाँ पे सिर्फ ये जो C1 C2 है ना, बस यही सीरीज कॉम्बिनेशन में रह पाएगा। यहाँ पे ऐसा होगा कि यहाँ पे जो C1 C2 है बस यही C1 C2 series combination में रह पाएंगे, बाकी कॉम्बिनेशन पूरा सेट नहीं हो पाएगा। मैं ये भी नहीं कह सकता कि C3 और C4 जो है वो सीरीज कॉम्बिनेशन में है। क्यों नहीं कह सकता? क्योंकि इनके बीच में इफेक्टिवली एक नोड आ रहा है ना भैया, चमका, इनके बीच में इफेक्टिवली एक नोड आ रहा है। मेरे ख्याल में आपको ये वाली पूरी बात सही से चमक गई होगी बेटा, ठीक है, पक्का ये वाला पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। अच्छा, एक और मिथ है बेटा कि अगर सीरीज कॉम्बिनेशन नहीं है तो फिर पैरेलल होता होगा। अरे ऐसा कुछ नहीं होता भाई, सीरीज नहीं है तो इसलिए नहीं है बिकॉज बीच में नोड आ गया होगा। अब पैरेलल होने के लिए कहानी अलग होती है, ठीक है, ऐसा नहीं कि सीरीज नहीं है तो पैरेलल हो जाएगा। तो सीरीज के लिए क्या होता है कि there should be no node present between them. अब पैरेलल के लिए क्या होता है, तो बेटा पैरेलल के लिए ऐसा होता है, ऐसा मान ले कि this is your first capacitor with capacity C one, this is your second capacitor with capacity C2 and this is your third capacitor with capacity C3, ठीक है भाई। हर डिवाइस के पास क्या है, दो दो एंड्स होते हैं, एक दो, इसका भी एक दो, इसका भी एक दो, ठीक है। अगर डिवाइसेस को पैरेलल में रहना है तो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि उनका ना सबका एक पॉइंट जो है वो सेम जगह पे अटैच होना चाहिए। ये लो कुछ इस तरह से, उनका एक पॉइंट जो है ना वो सेम जगह पे अटैच होना चाहिए, जो कि मुझे यहाँ पे अटैच होता हुआ दिख रहा है। और अगला पॉइंट जो है ना वो भी सेम जगह पे अटैच होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे देख लो, अगला पॉइंट जो है ना वो भी सेम जगह पे अटैच होना चाहिए, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे अटैच हो गया कुछ इस तरह से, ठीक है। तो तब जाकर के ये जो पूरा कॉम्बिनेशन है this is called as a parallel combination, effectively parallel, ठीक है। तब जाकर के ये जो C1, C2, C3 का पूरा कॉम्बिनेशन है आप इसको पैरेलल कॉम्बिनेशन कह सकते हैं, तब जाकर के आप इसको पैरेलल कॉम्बिनेशन कह सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि स्टार्टिंग पॉइंट सेम जगह पे आना चाहिए, ठीक है। ये कॉमन नोड आ गया, this is the common node, ठीक है। और एंडिंग के लिए भी there should be a common node, ending के लिए भी there should be a common node, जो कि आप लोग को यहाँ पे नजर आ रहा है, ठीक है। ये रहा कॉमन नोड, ये स्टार्टिंग वाला कॉमन नोड, ये एंडिंग वाला कॉमन नोड। मेरे ख्याल से ये वाला फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा बेटा। तो ये पैरेलल के लिए फंडा होता है। अब मैंने सब कुछ लिख के रखा है आप लोग के लिए यहाँ पे कि पैरेलल के लिए क्या होता है। फॉर मोर देन टू और more than two devices to be in parallel, their starting point should be at one common node, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं इनका starting point is at one common node and Uh, उसके बाद क्या था, should be at one common node and their ending points, and their ending points should be at one another separate common node, ठीक है। Ending point is at one another separate common node, ठीक है। तो मैं चाहूंगा कि पहले आप जरा इस वाली पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लें। एक तरफा कहानी है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज था, ये कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। 3 2 1 ready go, super clear and super done. चलो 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 आगे बढ़ते हैं बेटा इसमें अब। ओके, ये रहा इसका पूरा सपोर्टिंग थ्योरी, इसका स्क्रीनशॉट आप लेंगे, फिर अपन कहानी में आगे बढ़ेंगे। हो गया, 3 2 1 ready go, super clear and super done. चलो आगे बढ़ेंगे। चलिए तो अब आते हैं कैपेसिटर्स इन सीरीज कॉम्बिनेशन पे। बेटा सीरीज कॉम्बिनेशन में एक बात का आप खास ख्याल रखेंगे कि सीरीज कॉम्बिनेशन में ना चार्ज बिल्कुल कांस्टेंट होता है। सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है, सीरीज कॉम्बिनेशन में चार्ज बिल्कुल कांस्टेंट होता है और पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो मैं लिख दूं charge remains constant in series combination, ठीक है। चार्ज रिमेन्स कांस्टेंट इन, जब सीरीज का कॉम्बिनेशन होता है जब तब जाकर के चार्ज कांस्टेंट रहता है, ठीक है। अब इसके पीछे का लॉजिक क्या है, इसके पीछे का पूरा फंडा क्या है, तो जरा गौर करते हुए चलना। बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। जैसे मान ले यहाँ चार्ज सप्लाई हो गया, तो ये अपने पास तीन कंडेंसर लगे हैं सीरीज में लगा दिए, ठीक है। Capacity C one, capacity C two, capacity कितनी है यहाँ पे सी थ्री के बराबर है। It's as simple as that, ठीक है। अब जरा गौर करें, इत्मीनान से गौर करें। इसको जो चार्ज मिला वो चार्ज मिला Q के बराबर। अब यही चार्ज फिर इससे आगे पास कर जाएगा, इसको भी फिर कितना मिलेगा Q के बराबर, और यही चार्ज फिर यहां से भी पास कर जाएगा, इसको भी कितना मिलेगा Q के बराबर। तो फिर अगर सिंगल पाथ है और सिंगल पाथ से चार्ज का फ्लो हो रहा है तो फिर तीनों ही कंडेंसर्स को सेम अमाउंट का चार्ज मिल जाएगा। तीन क्या, इसके आगे मैं दस भी लगा दूंगा ना, दसों को सेम अमाउंट का चार्ज मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन पैरेलल में क्या होता है बेटा, पैरेलल में होता है पोटेंशियल कांस्टेंट, ठीक है। तो potential remains constant in parallel combination, potential potential remains constant, potential remains constant in parallel combination, potential remains constant in parallel combination, ठीक है। पोटेंशियल जो है ना वो बिल्कुल कांस्टेंट रहता है in the case of a parallel combination. अब सर इसका पूरा फंडा कैसे अपन फिगर आउट करेंगे, तो जरा गौर करें। जैसे मान लीजिए कि अगर ना मैंने लगा दी है अपने पास दो कैपेसिटर्स इन पैरेलल कॉम्बिनेशन, ये रहा मेरे पास पहला वाला कैपेसिटर और यहीं लगा देता हूं मैं यहाँ पे दूसरा वाला कैपेसिटर, ठीक है। और इनको लगा दिया अपन ने पूरा प्रॉपर पैरेलल कॉम्बिनेशन में। इसकी कैपेसिटी C1 है, इसकी जो कैपेसिटी है वो C2 के बराबर है। और एक बैटरी अटैच करना बचा था, तो एक बैटरी अपन ने अटैच कर दी है, बोले तो कितने की, बोले तो चल 10 वोल्ट की बैटरी अटैच कर दी है, ठीक है। तो या एक काम करता हूँ, वी वोल्ट ले लेता हूँ, तो वी के अपन ने बैटरी अटैच कर दी है। अब क्या होता है, अगर डिवाइसेस पैरेलल में लगे हैं ना तो उनका पोटेंशियल ड्रॉप बिल्कुल, अ, एकदम सेम होता है, ठीक है। तो इसका वोल्टेज वी था तो यहाँ पर भी पोटेंशियल वी ही डेवलप हो जाएगा और यहाँ पर भी पोटेंशियल वी ही डेवलप हो जाएगा। It's as simple as that, ठीक है। मेरे ख्याल में ये वाला फंडा पूरा सुप्रीमली क्लियर हो जाएगा कि सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है कांस्टेंट और पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है कांस्टेंट। जल्दी इस पूरी कहानी का आप स्क्रीनशॉट लेंगे। 3 2 1 ready go, super clear and super done, it's as simple as that, ठीक है। चलिए, तो ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। तो जब कैपेसिटर्स आपको सीरीज कॉम्बिनेशन में दिखेंगे तो उनका ना पोटेंशियल डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, लेकिन चार्ज बिल्कुल सेम जाता है। तो कॉम्बिनेशन, हाँ जी, तो यहाँ पे ये रहा अपने पास कॉम्बिनेशन। चार्ज कितना सप्लाई हो गया था बेटा, चार्ज क्यू के बराबर सप्लाई हो गया, तो यहाँ से भी क्यू, यहाँ से भी क्यू और यहाँ से भी क्यू हो चुका है। अगर मुझे पोटेंशियल ड्रॉप निकालना है पहले वाले के अक्रॉस, तो भैया Q is equal to C V वाला फॉर्मूला बिल्कुल मत भूलना। अगर Q is equal to C V है तो वी क्या हो जाएगा, Q अपॉन C हो जाएगा, which is basically Q upon C one, यहाँ पे Q upon C to, यहाँ पे Q upon, आ, क्या बोलते हैं, अच्छा we three क्या हो जाएगा, Q upon C three हो जाएगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, Q upon C three, it's as simple as that. इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो बेटा जल्दी, फुर्स-, अ, फुर्सत में, जल्दी, फुर्सत में नहीं फुर्ती में, ठीक है। चलो हो गया, ओके। तो अब आते हैं कैपेसिटर्स इन पैरेलल कॉम्बिनेशन पे। अच्छा एक बात जरा गौर करते हुए चलना, अगर आपके पास कैपेसिटर्स लगे हुए हैं सीरीज कॉम्बिनेशन में तो इक्विवेलेंट कैसे निकलता है, ठीक है, जरा ध्यान दो। अगर अपने पास कंडेंसर्स लगे हैं सीरीज में तो इक्विवेलेंट कैसे निकलना है, जरा गौर करेंगे। इसकी कैपेसिटी C1 है, C2 है, अप टिल इसकी कितनी है, Cn के बराबर है। तो 1 अपॉन, अच्छा एक सेकेंड, यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन है तो इसका जो फॉर्मूला आता है ना, ये रेजिस्टेंस के पैरेलल से मैच करेगा, ठीक है। किससे मैच करेगा बेटा, रेजिस्टेंस के पैरेलल से मैच करेगा। तो 1 upon C one plus one upon C two, up till करते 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 1 अपॉन सी एन तक कहानी आ जाएगी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है बेटा, ठीक है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि सारे के सारे कैपेसिटर आइडेंटिकल है, ये वाला, ये वाला, और ऐसे n नंबर ऑफ कैपेसिटर्स हैं, सारे के सारे आइडेंटिकल हैं, मतलब they all have the same capacity. तो जब इसको अपन सॉल्व आउट करेंगे ना बेटा, सारी वैल्यूज यहां पुट कर देना, तो कैपेसिटी ऑफ सीरीज कॉम्बिनेशन आ जाएगा सी अपॉन एन, ठीक है। ये कितना आ जाएगा बेटा, सी अपॉन एन, सॉल्व कर लो, ऊपर पुट कर दो। और तीसरा बड़ा इंपॉर्टेंट केस, ओनली टू डिवाइसेस, अगर सिर्फ दो ही कैपेसिटर्स हैं पैरेलल में, अ, सीरीज में, सीरीज में अगर दो ही कैपेसिटर्स हैं सीरीज में, तब जाकर के क्या होता है, तो अगर दो ही कंडेंसर लगा के रखे हैं सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो इसमें जो कैपेसिटी आती है ना बेटा, वो ऐसी आती है C one C two upon C one plus C two.
अरे तू चाहे तो वैसे ही कर ले one upon C one plus one upon C two, लेकिन पूरा सॉल्व करने के बाद भी जो तेरे पास आएगा वो ऐसे ही कुछ मसला आएगा। तो आप इसको सीधे कह सकते हो कि ये वाला फॉर्मूला हो गया है सर प्रोडक्ट अपॉन सम, ये वाला फॉर्मूला हो गया है sir product upon sum, it's as simple as that. ये वाला फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, दो कंडेंसर्स वाला, ये वाला पूरा फंडा समझ में आ गया आपको। तो ये था अपने पास इक्विवेलेंट सीरीज के लिए, ठीक है। ये किसके लिए था बेटा, ये था अपने पास में किसके लिए, सीरीज के लिए था, ठीक है। ये था अपने पास पूरा फंडा किसके लिए बेटा, सीरीज के लिए। अब मैं एक काम करता हूं, अच्छा एक सेकंड ना, ये तो आप लोग नोट डाउन कर ही चुके होंगे, तो मैं अब यहीं पे पैरेलल के लिए भी पूरा फंडा जो है वो खेल देता हूं, यहीं पे पैरेलल के लिए भी पूरा फंडा मैं खेल देता हूं। बस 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 बस, इसकी नाव निकल जाए एक बार। चलो अब एक काम करना, सीरीज का इक्विवेलेंट तुम लोग देख चुके हो, अब देख लो बेटा पैरेलल का इक्विवेलेंट, ठीक है। अब क्या देख लो बेटा, पैरेलल का इक्विवेलेंट देख लो। पैरेलल में तो कहानी बड़ी सिंपल होती है, ठीक है। पैरेलल में क्या है, मान ले अपने पास आ, पहला कैपेसिटर, दूसरा कैपेसिटर, अब टिल ऐसे करते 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 अपने पास है मान ले एनथ वाला कैपेसिटर, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसे अपने पास करते करते एनथ वाला कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है। अब पता है क्या होता है, सबकी जो कैपेसिटी इंडिविजुअल C1 है, इसकी C2 है, अप टिल इसकी Cn के बराबर है। जब इसको सॉल्व आउट करेंगे ना बेटा, इसका फॉर्मूला बिल्कुल वैसा आता है जैसा कि सीरीज में रेजिस्टेंस का आता था, ठीक है। इसको अपन ऐड कर देंगे तो प्लस के Cn तक का ये एडिशन हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें स्पेशल केस, अगर आइडेंटिकल हो गए तो क्या हो जाएगा, आइडेंटिकल मतलब सबकी वैल्यू अगर सेम है, आइडेंटिकल मतलब सबकी वैल्यू अगर सेम है तो उस केस में क्या हो जाएगा, capacity in parallel is equal to C plus C plus C up till n times कर देंगे तो एन टाइम्स सी हो जाएगा कैपेसिटी ऑफ पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। यहां तक कोई परेशानी तो नहीं हो रही आप लोग को। तो अच्छा, ये अपने पास सीरीज कॉम्बिनेशन था, ये अपने पास था सीरीज कॉम्बिनेशन, कहां लिखे हैं भैया, ये था अपने पास में सीरीज कॉम्बिनेशन, ठीक है, और ये था अपने पास में पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। जल्दी से इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उसके बाद फिर आपको मेन स्लाइड पे लेके चलते हैं। हो गया, three two one ready go, super clear super done. चलो भैया, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। तो सीरीज भी आप लोगों ने देख लिया है, पैरेलल भी आप लोगों ने देख लिया है। पैरेलल में सेम पोटेंशियल होगा लेकिन चार्ज डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। देखो तो मान ले सौ कूलम आया, चालीस साठ में चले जाए, पचास पचास में चले जाए, बीस अस्सी में चले जाए, दस नब्बे में चले जाए, कैसा भी फ्लो हो सकता है चार्जेस का, depending on the capacitance over there, ठीक है। चले ओके, तो ये सीरीज आप लोगों ने देख लिया, पैरेलल भी आप लोगों ने देख लिया। Energy stored inside a capacitor, what is the energy stored inside a capacitor? जरा एक सिंपल सी बात पे आप गौर करें, Energy stored inside a capacitor को अपन यू से करते हैं रिप्रेजेंट। एनर्जी निकालनी है तो वर्क निकाल दो, क्या निकाल दो बेटा, एनर्जी निकालनी है तो वर्क निकाल दो। तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, चार्ज इनटू पोटेंशियल, ठीक है। मान लिया पोटेंशियल V के बराबर है और बहुत ही स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज को अपन ने यहाँ से, अ, दरअसल ट्रांसफर करवाया, ठीक है। तो अपन एक काम करेंगे, यहाँ पे D W is equals to, सुनो डी क्यू को रहने देना, उसके बाद Q is equals to C V होता है, तो V is equals to क्या हो जाएगा, V is equals to हो जाएगा Q over C, हाँ कि ना, सही बात, सही जा रहा है बेटा। तो D W is equals to Q times, अच्छा Q by C times यहाँ पे हो जाएगा डी क्यू। अब एक काम कर दो, इसको कर दो इंटीग्रेट, ठीक है, इसको कर दो इंटीग्रेट, तो ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ डी डब्ल्यू, यहाँ पे वन बाई सी बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा integration of Q times D Q. तो जब जीरो चार्ज ट्रांसफर करवाया तो कुछ वर्क नहीं करना पड़ा होगा, जब क्यू अमाउंट का चार्ज ट्रांसफर करवा दे तो फिर डब्ल्यू अमाउंट का वर्क करना पड़ गया होगा। तो बेटा डी डब्ल्यू का जो इंटीग्रेशन है वो होता है डब्ल्यू, जीरो से डब्ल्यू के बराबर। यहां जब सॉल्व करोगे तो क्यू स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, तो Q square by two C हो जाएगा। लोअर लिमिट तो जानते ही हो जीरो, अपर लिमिट भी जानती हो क्यू, तो upper limit minus lower limit कर लेना, तो Q square by two C minus का जीरो हो जाएगा। It's as simple as that. तो अपने पास वर्क आ जाएगा Q square by two C, और यही तुम्हारे पास होती है potential energy stored inside the capacitor. जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा। चलो ठीक है, बहुत शानदार। तो ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। अब जब मैं Q को CV पुट कर दूंगा या C को Q अपॉन V पुट कर दूंगा, तो वहां से ना यहाँ पे दो फॉर्मूले और निकल के आ जाएंगे कि एक हो जाएगा Q square by two C तो हो चुका है, एक हो जाएगा QV अपॉन टू और एक हो जाएगा CV square by two, half C V square, ठीक है। तो अपने पास कुल मिलाकर के तीन तरह के फॉर्मूले हो चुके हैं, Q square by two C, Q V by two और half C V square. It's as simple as that. तो जल्दी से इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लो, इन दो फॉर्मूले को भी नोट कर लेना। हो गया, चलो आगे बढ़े। ओके, अब यहाँ पे आ गया find the charge appearing on each of the three capacitors as shown in the figure below, ठीक है भाई। यहाँ देख क्या होता है, चार और चार का जब अपन करेंगे सॉल्व तो ये आ जाएगा, पैरेलल में है तो सिंपली ऐड कर देना, तो आ जाएगा आठ माइक्रोफैरेड। उसके बाद आठ माइक्रोफैरेड और आठ माइक्रोफैरेड सीरीज में हो जाएगा तो वो हो जाएगा चार माइक्रोफैरेड, ठीक है। तो जो नेट कैपेसिटी है ना वो हो जाएगी बेटा कितनी, चार माइक्रोफैरेड। नेट वोल्टेज जो है ना बेटा वो कितना है अपने पास में बारह वोल्ट है। तो जो नेट चार्ज है, जो अपने पास में नेट चार्ज हो जाएगा वो हो जाएगा net capacity into net voltage, मतलब अड़तालीस माइक्रोकूलम। नेट चार्ज कितना हो जाएगा अपने पास में बेटा 48 microcoulomb. It's as simple as that, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना, जब यहां से सप्लाई हो चुका है 48 माइक्रोकूलम, जब यहां से सप्लाई हो चुका है 48 माइक्रोकूलम, तो भैया उसके अक्रॉस में पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा? तो पोटेंशियल ड्रॉप निकालने के लिए इसका पोटेंशियल ड्रॉप को मैं V1 कह देता हूं, ठीक है। इसके पोटेंशियल ड्रॉप को अपन कह देंगे V1। बहुत दिनों के बाद दिखाई दे रहा है अपने को ये इस तरह का simple simple combination of capacitor, ठीक है। नहीं तो क्या है ऐसे वाले कंडेंसर गायब हो जाते हैं, इतने सिंपल क्वेश्चन आते नहीं है ना, ठीक है। लेकिन क्या आप सिंपल सा क्वेश्चन है तो कर देंगे इसको अपन। तो यहाँ पे वोल्टेज कितना होगा, Q अपॉन C होगा। तो Q कितना है 48 माइक्रोकूलम अपॉन C कितना है 8, तो ये हो जाएगा 6 वोल्ट के बराबर, ठीक है। क्या हो जाएगा बेटा, 6 वोल्ट के बराबर हो जाएगा। It's as simple as that. यहाँ पे आ गया है 6 वोल्ट। अब बेटा 12 में से 6 तो वहीं पे खर्च हो गया, ठीक है, चार्ज निकाला था वो पर निकाल दिया, ठीक है। 12 में से 6 तो यहीं पे खर्च हो गया, तो बाकी बचा हुआ 6 जो है ना वो ये P और Z के अक्रॉस खर्च होगा, ठीक है, P और Z के अक्रॉस खर्च होगा बेटा। तो अपन इसको ऐसे देख लेते हैं ना यार कि ये P वाला पॉइंट है, चलिए Z वाला पॉइंट है, ठीक है। यहाँ लगा दिया अपन ने एक कंडेंसर और यहाँ लगा दिया चल अपन ने ये दूसरा वाला कंडेंसर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, शानदार सी बात है, ठीक है। तो 4 माइक्रोफैरेड, ये भी कितना है 4 माइक्रोफैरेड, और वोल्टेज के बारे में हम लोग जानते हैं कि 6 वोल्ट और 6 वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप, यहाँ पर भी 6 वोल्ट है, यहाँ पर भी 6 वोल्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो भैया जब इसमें से अपने को चार्ज निकालना है कि भैया चार्ज कितना फ्लो करा, इसके चार्ज को अपन Q1 बोल देते हैं, यहां से कितना फ्लो करा इसको अपन Q2 बोल देते हैं। तो जब Q1 निकालना होगा तो Q1 is equal to C one, मतलब C इंटू we कर देंगे, तो 4 इंटू छह करेंगे तो 24 माइक्रोफैरेड, माइक्रोकूलम, माफ करना माफ करना माफ करना, माइक्रोकूलम। और जब मैं यहां से Q2 निकाल लूंगा तो ये वाली बात भी सही है, 4 इंटू सिक्स करेंगे तो 24 माइक्रोकूलम। और ऑब्वियस ही बात है ना यार, सप्लाई कितना हुआ 48 माइक्रोकूलम, तो 24 24 में डिवाइड भी हो गया बिकॉज इक्वल कैपेसिटी थी दोनों कैपेसिटर्स की, दैट्स वाई इक्वली डिवाइड हो गया। तो ये वाला सवाल आप लोग के लिए हो चुका है डन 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 डन, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो आगे बढ़े, अगले वाले पे आ जाओ। Find the capacitance of the combination shown in the figure, ठीक है। नेट कैपेसिटी निकालनी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बेटा, सिंपल लगे हाथ सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। ये 2 और 2 का करेंगे अपन तो 1 हो जाएगा, ये तो अपन समझते हैं ना, इस 2 का और इस 2 का सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, ठीक है। अब ये 1 माइक्रोफैरेड और इसके साथ में पता क्या होगा, देखो ये 2 और 2 का अपन ने सॉल्व करा तो ये तो 1 हो गया, फिर 1 और 1 करेंगे, इसके साथ करेंगे 1 और 1 तो यहां तक हो जाएगा 2, ठीक है, ये हो जाएगा 2 माइक्रोफैरेड, ठीक है। उसके बाद 2 माइक्रोफैरेड और 2 माइक्रोफैरेड जब साथ में लेंगे तो हो जाएगा 1 माइक्रोफैरेड। अब वो 1 माइक्रोफैरेड और 1 माइक्रोफैरेड यहां तक का सोल्यूशन करा तो अगेन कितना हो गया वो 2 माइक्रोफैरेड, ठीक है। उसके बाद 2 माइक्रोफैरेड और 2 माइक्रोफैरेड को साथ में लेंगे तो हो जाएगा 1 माइक्रोफैरेड। फिर 1 और इसके साथ 1 करेंगे तो 1 और 1 कितना हो जाएगा पैरेलल में 2 माइक्रोफैरेड। और फिर 2 और 2 एक साथ करेंगे तो 2 और 2 का सीरीज कॉम्बिनेशन में आंसर कितना आ जाएगा अपना, answer is equals to 1 microfarad. It's as simple as that. जल्दी से इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लो।
चेन सर्किट था। चमका पक्का, रिकॉर्डिंग में करवा के रखा है इसको अपन ने बहुत बार, इस पर तो बाकायदा पूरे सर्किट पर तो, अ, डेडिकेटेड लेक्चर्स आए हुए थे। अगर आप लोगों ने मिस कर दिया है तो इट्स अ रिक्वेस्ट, एक बार जाकर के सर्किट्स वाला पोर्शन भी देख लेना, ठीक है। ज्यादा बड़े वीडियोस नहीं होंगे, आधे घंटे के वीडियोस होंगे, तो वहां से क्या है सर्किट पे अलग कमांड बन जाएगी तुम्हारी, ठीक है, पक्का। अब आ जाओ कॉन्सेप्ट ऑफ कॉमन पोटेंशियल पे। भाई दो बॉडीज के बीच में चार्जेस कब तक फ्लो करेंगे? जब तक उनका पोटेंशियल सेम ना हो जाए। दो बॉडीज के बीच में चार्जेस कब तक फ्लो करेंगे? जब तक उनका पोटेंशियल सेम ना हो जाए, ठीक है। इसकी कैपेसिटी C1 है, वोल्टेज V1 है, कैपेसिटी C2 है और वोल्टेज V2 है। लेकिन जैसे ही इन दोनों के बीच में मैं एक वायर को लगा दूंगा, ठीक है, ध्यान देना, कंडक्टिंग वायर मैंने अगर प्लेस कर दिया तो कैपेसिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चार्जेस फ्लो कैसे करते हैं बेटा? From high potential to low potential. Charges कैसे फ्लो करते हैं बेटा? ये मैंने एक लगा दिया वायर, ठीक है। चार्जेस कैसे फ्लो करते हैं बेटा? From high potential to low potential. अगर C2 वाले का पोटेंशियल हाई होगा तो चार्ज यहां से यहां फ्लो कर जाएगा, अगर C1 वाले का पोटेंशियल हाई होगा तो चार्ज C1 से C2 की तरफ फ्लो कर जाएगा। लेकिन कब तक फ्लो करेगा? जब तक दोनों का पोटेंशियल सेम ना हो जाए, ठीक है। तो इस पोटेंशियल को, इस पोटेंशियल V को कहा जाता है कॉमन पोटेंशियल, इस पोटेंशियल V को कहा जाता है कॉमन पोटेंशियल, ठीक है। और इस कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है? इस कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है? V is equal to C one V one plus हो जाता है C two V two upon नीचे हो जाता है C one plus C two, ठीक है। चमका, V is equal to क्या हो जाता है? C one V one plus C two V two upon नीचे क्या हो जाता है? C one plus C two. It's as simple as that. लो पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट, पक्का पूरा फंडा क्लियर हो चुका है। चले okay, this was about concept of common potential. आगे बढ़ जाओ। A capacitor of 20 microfarad charge to 500 volt is connected in parallel to another capacitor charge to 200 volt. Find the common potential. Find the common potential. तो गिवन डेटा के अनुसार C1 की वैल्यू है 20 माइक्रो, C1 की वैल्यू है 20 माइक्रो। उसके बाद चार्ज टू कितना है अपने पास? 500 वोल्ट है। और गिवन क्वेश्चन के according is connected in parallel to another capacitor की कैपेसिटी है 10 माइक्रोफैरेड और इसको चार्ज करके रखा है टू अ पोटेंशियल ऑफ 200 वोल्ट, ठीक है। दूसरी वाली का पोटेंशियल कितना है? 200 वोल्ट है। फाइंड करना है कॉमन पोटेंशियल। क्या फिगर आउट करना है बेटा अपने को यहाँ पे? What is the value of the common potential, यहाँ पे फाइंड करना है कॉमन पोटेंशियल। तो आप लोग सब लोग जानते हैं V is equal to क्या होता है? C1 into V one होता है, ठीक है। तो 20 इंटू 500 करेंगे तो कितना हो जाएगा? टू फाइव ज़ा टेन हो गया इंटू ये अपने पास टू फाइव टेन हो गया, ये तीन जीरो है मतलब टेन की पावर थ्री कर दें, और माइक्रो मतलब कितना होता है दस की पावर माइनस छह कर दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सी वन वी वन हो चुका है। प्लस करेंगे क्या बेटा? सी टू वी टू, तो टेन इंटू टू करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, टेन इंटू टू करें तो ट्वेंटी हो गया, उसके बाद दो जीरो था, दस की पावर दो लगा दे, और माइक्रो मतलब दस की पावर माइनस छह लगा दे, अपॉन नीचे तेरे पास क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा C one plus C two, ठीक है, मतलब बीस प्लस दस करेंगे तो तीस माइक्रोफैरेड। यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। माइक्रो मतलब क्या है, दस की पावर माइनस छह, माइक्रो मतलब क्या है, दस की पावर माइनस छह। अब जरा गौर करना, दस इंटू दस की पावर तीन मतलब दस की पावर चार, तो दस की पावर चार माइक्रो। उसके बाद जरा यहाँ पे खेल लो बेटा, ये अपने पास कितना हो जाएगा दो हजार, दो हजार मतलब two ten to the power three, two ten to the power three, और ये भी अपने पास माइक्रो, और नीचे कितना अपने पास थर्टी माइक्रो, नीचे कितना अपने पास थर्टी माइक्रो। तो माइक्रो माइक्रो कॉमन निकाल लो, काटा पीटी मचा दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं अपने को यहाँ पे। माइक्रो माइक्रो कॉमन, काटा पीटी मच गई, तो अपने पास कितना बचेगा ये दस इंटू दस की पावर तीन ना, ठीक है, और दो इंटू दस की पावर तीन, तो बारह इंटू दस की पावर तीन, और यहाँ पे कितना आ जाएगा अपने पास तीस, ठीक है। सही जा रहा हूं क्या, सटीक जा रहा हूं क्या, पक्का? या अपन ने क्या करा, आ, दो दस की पावर तीन था, दस दस की पावर तीन कर दिया तो बारह दस की पावर तीन हो गया। माइक्रो माइक्रो निपटा दिया अपन ने, काम खत्म, ठीक है। तो एक सौ बीस अपॉन ये अपने पास कितना हो जाएगा बेटा, जरा गौर करें, ये बारह सौ अपॉन तीन हो जाएगा, बारह सौ अपॉन तीन, और बारह सौ अपॉन तीन करेंगे तो ऑब्वियसली अपना आंसर कितना आ जाएगा चार सौ वोल्ट। तो this चार सौ volt is the correct option for the common potential. जल्दी इस पे टिक लगा लेंगे, फिर आपको लेके चलते हैं इससे आगे, इसके अगले वाले कंटेंट की तरफ। हो गया, चले उसके बाद फिर अपने पास क्या आता है, loss of energy on sharing of charges. जैसे ही दो कैपेसिटर्स के बीच में चार्जेस फ्लो करना शुरू करते हैं तो वहां पे एक लॉस ऑफ एनर्जी देखने को मिलता है। अगर लॉस ऑफ एनर्जी देखने को मिलता है इसका मतलब क्या, इनिशियली एनर्जी ज्यादा रही होगी, फाइनली कम हो गई होगी, देयरफॉर कहा जाता है कि एनर्जी is lost. Initially energy ज्यादा रही होगी और फाइनली एनर्जी कम हो गई होगी, इसलिए कहा जाता है कि एनर्जी is lost. और यहीं पे मैं आपको जरा एक सिंपल सी बात बताऊं, अगर इनिशियल बड़ा है और फाइनल छोटा है, पक्की बात है, इनिशियली एनर्जी ज्यादा थी, फाइनली एनर्जी कम बची, तब जाकर के अगर मैं इनिशियल में से फाइनल को माइनस करूंगा तो मेरा answer should be always positive. या फिर अगर U initial minus U final हमेशा पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है, इसका मतलब you initial बड़ा है और you final छोटा है, फाइनली एनर्जी कम हो गई मतलब एनर्जी का लॉस हो रहा है। It's as simple as that. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फंडा है, जो बगल में लिखी है इसकी थ्योरी, उसके साथ साथ ये अटैच कर देना, जबरदस्त फंडा क्लियर हो जाएगा। हो गया, चले ओके।
अब जरा देखा जाए कि लॉस ऑफ एनर्जी का जो फॉर्मूला है वो आता क्या है, तो ये रहा अपने पास फॉर्मूला, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को आप याद कैसे करेंगे, देखो बेटा ये जो u1 लिखा है ना, इस u1 को मैं कह देता हूं u इनिशियल, ठीक है, इनिशियल एनर्जी, और जो u2 लिखा है ना इसको बोल लूंगा u फाइनल। तो हम लोग अगर u initial minus u final कर रहे हैं, मतलब u1 अपॉन u2 का, u1 माइनस u2 कर रहे हैं, इतनी सी बात है, ठीक है। ये लिखा है ना u1 माइनस u2, तो लॉस ऑफ एनर्जी, कितनी एनर्जी लॉस हो गई, तो लॉस ऑफ एनर्जी बोले तो u1 माइनस u2 या फिर u initial minus u final, या फिर इसी को मैं डेल्टा u बोल दूंगा, ठीक है। तो डेल्टा u का जो फॉर्मूला होगा वो ये होगा, product twice of sum, product upon twice of sum, उसके बाद पोटेंशियल के डिफरेंस का स्क्वायर, V1 माइनस V2 का square. This is the main formula for loss of energy, it's as simple as that. अब लो इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट, ठीक है। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया। 3 2 1 ready go, super done super clear, एक तरफा भैया, एक तरफा। चले, तो ये था अपने पास इसका कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। मेरे ख्याल में चैप्टर 2 आपको शानदार तरह से समझ में आ गया होगा। ये बहुत कम समय में ट्राई करा है कि इतने बड़े चैप्टर को, इतने बड़े चैप्टर को कम से कम समय में आप तक पूरा क्वालिटी के साथ पहुंचाया जाए, ठीक है। तो आपको अगर लगा कि इस वीडियो को देख के आपकी हेल्प हुई है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, इस वीडियो को शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ, सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये, ठीक है। सबको बता दो, खबर फैला दो कि Magnet Brains के चैनल पे physics के अंदर क्या-क्या चीजें ऐड हो चुकी हैं और क्या धमाकेदार चीजें आप तक और भी पहुंचने वाली हैं। और फिर से वही बात कि अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को देख के ये मत सोचना कि काश हमारे लिए भी कोई हिंदी मीडियम में ऐसा कर लेता। बेटा Magnet Brains के हिंदी मीडियम के चैनल पे पूरा कंटेंट अवेलेबल है 6 से 12 तक का, ठीक है। आपको बस ये करना है कि Magnet Brains हिंदी मीडियम को जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहां से आपका काम डन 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 हो जाएगा। कोई भी फीडबैक हो, कोई भी सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन को यूज करके आप अपनी सारी बातें मुझ तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है। तो क्लास करते हैं यहीं पे खत्म। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो है English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage. फिर CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.